लोग सिर्फ इमिग्रेशन को देख रहे होते हैं। मैं तो कहता हूँ मिडल ईस्ट जाएँ, दुबई भी लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज है,
हम्म, इसको तो हमने देखा ही नहीं। यूँ ही चले जाएं
यूएई चले जाएं, आपको कितना आपको जो है ना वो आपको गोल्डन वीज़ा भी दे रहे हैं पाँच साल वाला।
पाँच साल वाला।
इनके पास अपने भी एक्सेलरेटर प्रोग्राम है अभी दुबई के, लोगों को नहीं पता, जिसमें ग्रांट भी आपको मिल रही है। आप इतना आप इनोवेटिव बने ना, इतना शार्क टैंक बनाए ना अपना भी, आप इतना इनोवेटिव बने, दुबई आपको देगा आपको चीज़ें भी।
हाँ,
Opportunity card, हाँ, और इसको जो इनके अपनी ज़बान में चेंसन कार्ड कहते हैं।
opportunity card, okay, German language में
हाँ, अपॉर्चुनिटी कार्ड। तो अपॉर्चुनिटी कार्ड के अंदर इन्होंने पॉइंट सिस्टम मुतारिफ करा दिया यू अब वो छह पॉइंट्स करने हैं, सिर्फ सिक्स पॉइंट्स ओनली।
उन्होंने यूएस यूके की तरह, कनाडा की तरह। अच्छा अच्छा, क्या क्या पॉइंट्स हैं?
अब पॉइंट्स हैं age, qualification, work experience और आपका लैंग्वेजेस।
okay okay, सही है,
अभी भी यूएससीआईएस की वेबसाइट पर स्टेम वालों का जो अप्रूवल रेशियो है वो 90 प्लस है परसेंट, 90 प्लस परसेंट जो है उनका अप्रूवल है।
अच्छा।
नॉन स्टेम, अब नॉन स्टेम का मतलब स्टेम वाले जो होते हैं साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स के अलावा लोग जो हैं वो 45 टू 50 परसेंट का रेशियो उनका।
अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मेरा नाम ज़ैद कुंदन है और आप देख रहे हैं यूट्यूब podcast. जैसा कि आप जानते हैं हमारी podcast की सीरीज़ कंटिन्यूस है और आज फिर हमारे साथ मौजूद हैं founder and CEO Superior Consulting Private Limited Adil Ismail साहब। Adil साहब, thank you very much. आज हम बहुत सारी बातें करेंगे आपसे, हम यूके कैसे जा सकते हैं, कनाडा कैसे जा सकते हैं, EB2 USA कैसे जा सकते हैं।
बहुत शुक्रिया।
इसके अलावा कंसल्टिंग के हवाले से बहुत सारे इश्यूज़ मेरे पास और भी हैं, हम उनको भी डिस्कस करेंगे और रिफ्यूज़ल के जो केसेस आपके पास हैं हम उनको भी डिस्कस करेंगे और जो नई अपॉर्चुनिटीज़ हैं जैसे कि opportunity card in green in Germany, right, हम इस तरह की और बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे।
बिल्कुल।
So thank you very much for joining our show. ICT similar to MNC या लाइक मल्टीनेशनल कंपनीज और या कोई एग्जिस्टिंग बिजनेस जो कि लोकली हो और वो एक्सपेंड कर रहा हो, तो उनके लिए ये वायबल है?
हम्म। हाँ, वो हाँ, उनके लिए तो सबसे ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी है।
अच्छा,
हाँ, क्योंकि देखिए अगर मल्टीनेशनल कंपनी होगी और उसमें उसके कनाडा में ऑलरेडी ही ब्रांच है, तो वो अपने सीनियर्स को या कोई स्पेशलाइज्ड पर्सन जिसको हम कहते हैं कि जिसमें स्पेशल जो है ना उसकी नॉलेज है और वो ऑपरेट कर सकता है, डिग्री है, तो ख़ास तौर पर वही बंदा जो है सिर्फ रिक्वायर है, तो वो जाकर वहाँ पर अपनी एम्प्लॉयमेंट हासिल कर सकता है, इसके थ्रू जा सकता है, ICT के थ्रू जा सकता है।
हम्म, कोई स्पेशल डिग्री है, कोई प्रोफेशनल है, इस थ्रू जा सकते हैं, ICT through.
तो ये एक अपॉर्चुनिटी है लोगों के लिए कि इसको भी देखें जो लोग करना चाहते हैं, क्योंकि बहुत बड़ी तादाद है।
ओके, हम्म
सिर्फ स्किल्ड वर्कर भी नहीं होगा ना। अब स्किल्ड वर्कर अगर होगा तो उसको बहुत सारी चीज़ें देखना पड़ेंगी, यहाँ कंपनी है नहीं है, यहाँ पर वो एक्सपीरियंस हासिल है या नहीं है एक साल का, और फिर उसको कंपनी भेज रही नहीं भेज रही।
हम्म,
तो ये उन लोगों के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है जिनकी फैमिली बिजनेस है।
जो कुछ लोगों को और अपने फैमिली में से किसी को भेजना चाह रहे हैं या कुछ जेन्युइन कंपनीज हैं।
अच्छा, बिजनेस की कोई कैटेगरी स्पेसिफिक है, लाइक स्टेम के अलावा जो भी कोई बिजनेस हो?
नहीं, एक तो स्टेम तो वैसे ही प्रेफर्ड होता है, लेकिन कोई भी लीगल, हाँ,
सही है। लाइक कोई सॉफ्टवेयर हाउस नहीं है या सॉफ्टवेयर हाउस ही है मिसाल है यहाँ पे, और उतना उसने ग्रो कर लिया है कि यहाँ पे उसकी अच्छी रेवेन्यू है, अब वो अपना कोई सिस्टम वहाँ एस्टेब्लिश करना चाह रहा है, लाइक कोई एक छोटी सी कंपनी का ब्रांच ऑफिस खोलना चाह रहा है, तो वो किस तरह से यहाँ से वे आउट करेगा?
हम्म, हम्म, हाँ, एक तो पहले दिखाएगा कि अपना ताल्लुक, आपका ताल्लुक दिखाना ज़रूरी है कंपनी का, जो कंपनी स्टैब्लिश की ऑन पेपर नहीं होना चाहिए जैसे मैंने कहा, और प्रैक्टिकली हाँ, और एग्जिस्ट कर रही हो, और उसमें फिर आप अपना, फिर वो जो कंपनी है वो कंपनी इस बंदे के लिए पहले अपने आप को रजिस्टर करेगी, अपना जो जो कहते हैं कि एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट वो रजिस्टर करेगी, एंड then आप यहाँ से वर्क परमिट अप्लाई करेंगे, क्योंकि आप उसमें तय करेंगे एम्प्लॉय से एग्रीमेंट भी, क्योंकि आप लेबर मार्केट से वही सैलरीज और वो चीज़ें कि उससे नीचे नहीं होना चाहिए, वो टर्म्स आपका टर्म्स आप जो है ना उसके साथ एग्री करेंगे, एंड then आप यहाँ से वर्क परमिट अप्लाई करेंगे।
हम्म सही है, प्रैक्टिकली और फिजिकली एग्जिस्ट करनी चाहिए। हम्म EOI अच्छा अच्छा, वो टर्म्स मैच होने चाहिए।
<coughs> तो टू वे प्रोसेस है एक्चुअली।
सो, इसका स्कोप क्या है कनाडा में, किस लोकेशन के लिए है ये overall?
कोई भी कोई भी लोकेशन ओवरऑल है, किसी भी जगह पर कोई भी कंपनी कहीं पे भी हो सकती है, किसी भी स्टेट में हो सकती है, बट डेफिनेटली एक टेम्पररी वर्क वीज़ा है,
Any state any space. ओके, ये टेम्परेरी है।
ठीक है ना, वो ये परमानेंट रेजिडेंसी नहीं है।
ओके।
अब वहाँ रहते हुए आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हो सकते हैं, लाइक आप वहाँ जाकर जब आपने रह लिया, साल गुजार लिया, दो साल गुजार लिया, इसी कंपनी को जब रन करते हैं, आपने सीईसी में आप अप्लाई कर दें, कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास में, जो कि अब एक्सप्रेस एंट्री का एक रूट है, तो बहुत सारे परमानेंट रेजिडेंसी के आपको, आप स्टार्टअप पे चले जाएँ,
हम्म तो आपने भी कुछ कर लिया होगा ज़ाहिर है फिर। हम्म ओके।
आप एंटरप्रेन्योरशिप पे चले जाएं अगर ज़्यादा से है, आप वर्क परमिट लेकर फिर और आगे अपनी जो है वो एक्सटेंशन को आप कर लें, किसी और कंपनीज के थ्रू भी कर सकते हैं। तो ऑप्शंस तो अवेलेबल हो जाते हैं वंस you land it there. लेकिन ये एक पाथवे आपके पास मिल रहा है कि आप इंटर कंपनी ट्रांसफर के थ्रू अपना विदाउट एल एम आई ए आपको दो साल का, तीन साल का, फिर वो एक्सटेंशन वगैरह का
इसका मेन फीचर ये है कि ये विदाउट एलएमआईए है,
मेन फीचर वही उतना हैसल फ्री आपको जो है ना वो हो जाएगा कि आपको एल एम आई ए के प्रोसीजर चीज़ें और वो उतना जो चालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार डॉलर, पचास हज़ार डॉलर आप वर्क परमिट के लिए दे रहे हैं, तो ये एक अच्छी जो है ना वो अपॉर्चुनिटी लोगों के लिए कि वो उसको
उसका टाइमलाइन और उसके रिक्वायरमेंट एक लंबी चौड़ी रिक्वायरमेंट है। हम्म हम्म अच्छा, how ICT is different from the startup?
Permanent residency नहीं है सबसे पहला straight away Main difference तो यही है,
Okay, difference, main difference. ठीक हो गया।
और क्विक ट्रांजिशन है आपका, टाइमलाइन आपका जल्दी हो जाएगा, चार छः महीने के अंदर आप जो है ना वो इन कर सकते हैं।
इसमें टाइमलाइन तेज़ है, फास्ट है।
वेयर एज कनाडा का स्टार्टअप जो वीज़ा है वो परमानेंट वीज़ा तो है, फैमिली भी परमानेंसी आपको हासिल कर सकती है, ये तो उसकी फीचर हो गया और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया।
हम्म
बट द थिंग इज कि जो आपको वीज़ा लेने की जो मुश्किलात है वो तकरीबन भी अभी भी अभी भी जाए कोई भी शख्स सी आई सी की वेबसाइट पे जाए, कनाडा स्टार्टअप को सर्च करे और उसके ड्यूरेशन प्रोसेसिंग देंगे थर्टी नाइन मंथ्स लिखा हुआ है।
ओके, ये ऑफ़िशियली लिखा हुआ है उन्होंने?
ये ऑफिशियल लिखा हुआ है। अब ऑब्वियसली हम कंसल्टेंट्स जो जो होते हैं, जो बेचने वाले होते हैं, तो वो तो फिर वो प्ले आउट करते हैं, नहीं नहीं हो जाएगा, अट्ठाईस महीने में भी हो जाएगा, हाँ ये तो ऐसी ही हो जाएगा, जल्दी हो जाएगा।
हुँ। ये तो ऐसे ही लिखा हुआ है ये वो।
हाँ, एक चार्म ज़रूर है, वो पता होना चाहिए और बता, कुछ लोग बताते हैं, कुछ लोग नहीं बताते हैं, ड्यू टू द नॉलेज कितनी क्या चीज़ें। ये एक अपॉर्चुनिटी है कि कनाडा का स्टार्टअप आपने अप्लाई किया, उसके प्रोसीजर्स पे हम बाद में डिस्कस करेंगे, बट आपको एंडोर्समेंट मिल गया, अभी आप वेटिंग कर रहे हैं वीज़ा के लिए, जो कि थर्टी नाइन मंथ्स पे मुहित है। तो अब इस दौरान में गवर्नमेंट ने खुद ही एक अनाउंस किया कि आप अपना ही वर्क परमिट फिर निकालें इस बुनियाद के ऊपर और जल्दी आ जाए, ताकि आप अपने ऑपरेशंस को देख सकें स्टार्टअप के, जो आप जो आपने इंट्रोड्यूस
हुँ। अब अगेन आपकी वाली बात आ गई कि आपका ऑपरेशन और आपका केस इतना स्ट्रॉन्ग होगा तो ये सब उस पे डिपेंड है।
स्ट्रॉन्ग वो वो तो स्टार्टअप में तो आपको ऑलरेडी आपको वैसे ही पता चल जाएगा ना, क्योंकि आप जा रहे होंगे बिजनेस इंक्यूबेटर्स के थ्रू, आप जा रहे होंगे वेंचर कैपिटल के थ्रू, आप जा रहे होंगे एंजल इन्वेस्टर के थ्रू।
हुँ।
अब एंजल इन्वेस्टर हो या कैपिटल वेंचर हो, ये आपको देते हैं दो लाख डॉलर तक से कम का आपका नहीं होना चाहिए इन्वेस्टमेंट, जो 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 कैपिटल वेंचर आपको जो है वो करके देगा।
मिनिमम। जी हाँ, जी हाँ, VC.
और दूसरा आपका जो है जो एंजल इन्वेस्टर है सेवेंटी फाइव थाउजेंड कम से कम भी जो है वो करेगा।
What is angel investment?
Angel investment जो इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स होते हैं, फॉर एग्जांपल मैं हो गया और मैं इन्वेस्ट हाँ इन्वेस्ट करता हूँ कि किसे आपका है, हाँ आइडिया आप और मैं तय कर लेंगे कि भाई मुझे कितना परसेंटेज चाहिए।
Okay, मी myself सारा पैसा मेरा है, सारा आइडिया मेरा है, सारा स्टार्टअप मेरा है। So I am like a angel investment.
angel Investor जैसे आपका शार्क टैंक्स वगैरह में होता है, वो एंजल इन्वेस्टर्स कराएंगे।
Okay, सही, सही।
जो वेंचर कैपिटल्स होते हैं वो आपको क्या करते हैं कि ना वो कंपनीज होती है बाकायदा, मुख्तलिफ लोग काम कर रहे होते हैं उसके अंदर, वो इन्वेस्ट करते हैं, तो वो ज़्यादा भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, उनके पास कैपिटल मार्जिन ज़्यादा होता है।
हुँ। ओके। क्योंकि उनका वॉल्यूम बड़ा है।
और जो इंक्यूबेटर्स होते हैं उनके प्रोग्राम्स होते हैं, वो हेल्प करते हैं आपके बिजनेस को ग्रो करने में, मेंटरशिप, सपोर्ट, और उसके लिए वो कहते हैं ये हमारा एक प्रोग्राम है, इसको पढ़ें, उसके ऊपर ट्रेनिंग हासिल करें, चीज़ें करें, इतने पैसे दे दें मुझे।
हुँ। हुँ। ओके।
तो और प्लस इसके अंदर एडवांटेज ये होता है कि आपको कनाडा का स्टार्टअप जो है वो आपको एक से ज़ायद लोगों को एक ही जो आपका इनोवेटिव आइडिया हो, क्योंकि स्टार्टअप वीज़ा के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपका जो बिजनेस आइडिया है वो बहुत इनोवेटिव होना चाहिए।
वो श- मतलब इतना कॉम्पिटिटिव और कॉम्पिटेंट होना चाहिए कि वो मैच
हाँ, वो इनोवेटिव हो, वो स्केलेबल हो। सबसे इंपॉर्टेंट है कि स्केलेबल होना चाहिए।
स्केलेबिलिटी मैटर करती है ना, वरना वहाँ जाके वो क्या
वो ज़्यादा क्रिएट जॉब भी क्रिएट कर रहा है, ये सारी चीज़ें इसमें मैटर है।
हुँ।
एक तो इनोवेटिव, जॉब क्रिएशन और स्केलेबिलिटी, ये तीन चीज़ आपकी होंगी।
स्केलेबिलिटी।
ये इंडोर्समेंट आपको इंडोर्समेंट लेटर मिलेगा बाकायदा इन तीनों में से किसी भी बॉडी से आपको।
ओके।
वो वो इंडोर्समेंट लेटर लेकर आप फिर वीज़ा फाइल करके तरफ जाते हैं कनाडा स्टार्टअप, क्योंकि आपको परमानेंट रेजिडेंसी मिल रही है उसके अंदर।
हुँ।
तो वो जो लेटर ऑफ सपोर्ट के लिए मार्केट रेट्स जो चल रहे होते हैं, चालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार डॉलर्स लोग चार्ज भी कर रहे होते हैं, तो वो आपको आपको जो है ना वो परमानेंसी के लिए आपको हेल्प आउट हो जाता है।
हुँ। ऑलराइट। कनाडा ही क्यों? इस त इस तरह की कोई और अदर अ, वीज़ा गेटवेज़ हैं इन अदर साइड?
देखिए, कनाडा के अंदर बहुत सारे वीज़ा क्लासेस हैं, अगर आप सिर्फ कनाडा को कर रहे हैं।
Okay.
वेयरएज़ अगर यूएस को देख देखेंगे तो उसका जो नेबर कंट्री है ऑब्वियसली लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी है यूएस।
USA.
यूएस के लिए दोनों ही कैटेगरीज, स्किल्ड के लिए भी अब जो है पिछले 2-3 साल से आप देख रहे होंगे और बिजनेस के लिए भी आपको जो है ना काफ़ी अपॉर्चुनिटी है और लोग प्रेफर करते हैं, लोग प्रेफर करते हैं यूएस को ऑब्वियसली कनाडा पे, ऑस्ट्रेलिया पे, क्योंकि भाई आपके पास डाइवर्स कल्चर है, आपके पास रोबस्ट इकोनॉमी है उसकी, ठीक है, और आपको प्रोफेशनल ग्रोथ आपको वहाँ ज़्यादा मिल रही है और टैक्सेस वगैरह भी अगर आप देखें तो कंपैरेटिवली कहीं कम ज़्यादा हो सकते हैं, बट बहरहाल आपको जो लिविंग स्टैंडर्ड है, चीज़ें हैं और लिबर्टी जो आपको मिलती है, तो वो आपको यूएस के अंदर ज़्यादा मिलती है।
Rushing है। हुँ। और एक अ बेहतर है।
मेरे पास केसेस हैं from Australia applying for US EB two NIW, UK applying for EB two NIW, even Canadian applying for EB two NIW.
hmm. oh! I see. Okay.
तो ये और इसके अलावा तो डिफरेंट पार्ट से तो हैं, सऊदी से, कतर से, ये हाँ इंडिया से बहुत सारे हैं।
इंडिया से, पाकिस्तान से तो एक तो रशिंग है ये तो।
इवन दुबई के अंदर मेरे पास एक इंडिया के हैं साहब, तो उन्होंने अप्लाई किया हुआ है, बहुत रिगार्ड करते हैं, बहुत अच्छा करते हैं, शायद हो सकता है मुझे फॉलो भी करते सुने भी, तो वो लोग कर रहे हैं, लेकिन उनका जो टाइम लाइन है बहुत ज़्यादा है।
हुँ।
वो 10-11 साल का जो है वो इंडिया का टाइम लाइन है, तो उसको उनको उनके लिए ज़्यादा सूट करते हैं। ये भी वन अगर आप कर लें आप, तो वो आपका जो है वो ज़्यादा आपको ज़्यादा सूट करता है, क्योंकि वहाँ पर आपको अपॉर्चुनिटी मिल जाती है कि अगर आपके पास इतनी सिग्निफिकेंट अचीवमेंट्स हैं और नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, तो वो कर सकते हैं। तो अपॉर्चुनिटीज़ तो है, वीज़ा क्लासेस भी हैं, ओ वन वीज़ा है जैसे, तो अब ये है एक्सेप्शनल आपके पास जो कि एथलीट्स वाले, मीडिया वाले लोग हैं, जो जो कि आपके जो है वो
हुँ। एग्ज़ैक्टली। अच्छा let us talk specifically about the NIW National Interest Waiver.
national
इसमें EB-1 भी है और EB-2 भी है, right?
EB two, EB two NIW ज़्यादा इसलिए कि इसमें जो जनरल स्किल्ड वर्कर है वो भी समा सकता है और अप्लाई कर रहा है और उनको भी अप्रूवल्स मिल रही है।
हुँ। जनरल स्किल वर्कर से मुराद स्टेम के अलावा?
स्टेम के अलावा भी नॉन स्टेम और स्टेम दोनों अप्लाई कर सकते हैं।
ओके।
और प्लस जो एक मिथ होती है, एक हवा बना होता है, क्योंकि कई आप यूएस लॉयर से बात करें क्योंकि उनका मिजाज बड़ा सख्त होता है, तो अक्सर मेरे पास सवाल आते हैं, नहीं यूएस लॉयर ने तो मना कर दिया, आपने मुझे ओके किया हुआ है।
हुँ। ओके।
तो मैं बताता हूँ कि उनका स्टैंडर्ड चीज़ें बहुत डिफरेंट है, वो मना भी कर सकते हैं और हर हर डॉक्टर की अपनी एक इवैल्यूएशन होती है।
हुँ। ऐसे ही है, बिल्कुल, वो एक यूनिक उसका नज़रिया है।
ठीक है, मैं मैं अपने नेशन को देख रहा हूँ, अपने कंट्री मेट्स को देख रहा हूँ, तो मैं उस हिसाब से इवैल्यूएट भी करूंगा। आपने सिर्फ ये देखना है कि डॉक्टर की अपनी रेपुटेशन क्या है।
केस कितना स्ट्रॉन्ग है।
स्ट्रॉन्ग तो अपनी जगह, वो रेपुटेशन, वो झूठ तो नहीं बोलता बहुत ज़्यादा, उसकी प्रीवियस ट्रैक रिकॉर्ड उसका क्या है, चीज़ें क्या है, उसने कितना अरसा लगाकर ये काम किया है।
ओके।
तो अगर वो बात समझ में आती है तो फिर उसको लेना चाहिए। जैसे मेरा एक बहुत स्टैंडर्ड जो है ना वो प्रोसीजर है, लोग नाराज भी होते हैं उसके अंदर, सर वो इवैल्यूएशन पे जाना पड़ेगा पहले।
ओके।
मैं क्योंकि नॉर्मली नहीं बात करता, मैं कहता हूँ भाई पहले इवैल्यूएशन करो पॉजिटिव, मैं बैठ कर बात करके गप्पे शप्पे लगा के उसके बाद करो आपका केस नहीं हो सकता।
हम्म। हाँ, वो एक घंटा इसके ऊपर स्पेंड करके बैठे हैं और फिर उसका केस में वो मज़ा नहीं आया।
तो एक एक वैल्यू भी होती है, टाइम की वैल्यू भी करें। आजकल जो जो लोग नहीं करते तो कदर आपके पास जब होगी तो आपको अंदाज़ा होगा कि यहाँ पे आपने कैसे लेके चलना है।
हम्म।
तो मेरे पास तो एक तो ये स्ट्रेट फॉरवर्ड ही है। तो ई बी टू के अंदर एन आई डब्ल्यू जब जब से हुआ है, अच्छा यहाँ पर बड़ी एक मैं एक इम्पोर्टेंट बात करूँगा, जैसे हमने पिछले दफ़ा भी बात की थी कि अक्सर हमारे पास सवाल आते हैं, यार वो पुराना कंसल्टेंट तो कह रहा है कि हमने सबसे पहले बात की, हमने सबसे पहले इस प्रोग्राम को लॉन्च किया।
हम्म। हम्म।
अब मुझे ये बात क्योंकि ना समझ में आती है ना हजम होती है। अब इस पे हमारी आवाम इतनी सादा है कि वो इस बात <laughs> ये कोट भी करता हूँ, इसको इम्प्रेस हो रहे हैं और इसको बड़ा जो है ना वो ले रहे हैं कि पहले भाई पहले और दूसरे केस उससे आपको क्या फ़ायदा, पहले तो ये मुझे बताओ।
कि वो इस बात पे जाके कोट कर जाते हैं आगे कि हाँ। हाँ, उसे आपका कोई इम्पैक्ट नहीं है।
आपको तो देखिए, या तो आप यूँ कहें या तो मैं यूँ बात कहूँ कि ई बी टू मैंने बनाया है, मैं पैदा करने वाला हूँ, तो मैं फर्स्ट हूँ लेके आना हूँ।
और मैं कर रहा हूँ तो ये मेरी वो है। <laughs>
मैं बहुत दफ़ा कोट कर चुका हूँ। अच्छा मज़े की बात ये होती है, इससे वो शर्माते भी नहीं, घबराते भी नहीं है, और ये कोट इसलिए कि बिक रहा है। जब चूरन बिक रहा होता है तो बंदा बेचता है उसको। पहले दूसरे से आपको नहीं होता, मेरा पहला वीज़ा आ गया, मेरा पहला ये चीज़ हो गई है।
हम्म।
हाँ, ये ज़रूर है कि मेरे बात करने से इतना ज़रूर फ़र्क पड़ा है इस इंडस्ट्री के अंदर, मैंने काफ़ी जब देखा है कि लोग अब इस बात पे आ गए, व तो इज़्ज़ो मन तुशा व तो ज़िल्लो मन तुशा, अल्हम्दुलिल्लाह।
आयतें कोट कर रहे हैं।
मतलब देखिए, आप आपका जो इस्लामिक जो टच है ना, वो अपनी जगह पर, वो आपके अमल से आना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
वो जब आप बात करेंगे ना, वो आपको वो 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 नज़र आएगा, वो आपके दिल में जाके उतरेगी बात, क्योंकि आप जब आप कॉल ऑफ में अगर आप तज़ाद होगा, क्यों मैं बात करता हूँ, तो आप मुझे मैंने बड़ी बड़ी बात इस, इसमें जो ना मुझे एक दफ़ा मुझे आया कि कि वो ऑब्वियसली वो नज़र आया था, आप किसको टारगेट करें, किसको बात करें, तो वो ये बात होती है कि ना नेगेटिव बात नहीं करते।
वो आना चाहिए, वो उसमें आना चाहिए। सही। हम्म।
भाई मैं मैं किसी के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, मैं एक स्ट्रेट वे आपको बताऊँ, मैं ख़िलाफ़ हूँ उस निज़ाम के और उस बात के जो लोग अपना लेते हैं। मिसाल के तौर पर मैं यहाँ बैठ कर जो है ना वो झूठ के ऊपर चीज़ें बेचते रहूँ, वर्क परमिट्स के ऊपर, आप अपना ट्रैक रिकॉर्ड देखें ना, अगर अगर आप सारा साल जो है ए आई पी पी बेचते रहेंगे, मुझे बताएं कितने ए I P P Pakistan से जाते हैं लोग, तो इसका मतलब आप सिंसियर नहीं है, आप न्यूजीलैंड की चीज़ें बेचें, आप चीज़ें, मुझे सिर्फ इख्तलाफ इस बात से है कि आप सच के ऊपर काम नहीं करते, आप इतना पैसा बनाने के अंदर जो है ना मशगूल हैं कि आप सामने वाले की जेब को जो है ना वो बिल्कुल भी खातर खा नहीं लाते, आप कहते हैं मेरे पास आ जाए वो पैसा किसी तरीके से।
हम्म। हम्म। हाँ, देखते नहीं है कि वो कहाँ से लेकर आ रहे हैं। Very right.
आप काम करें, काम करके जो है वो डिलीवर करें, आपको आपको कुछ नहीं ज़रूरत नहीं होगी। हाँ, ये ज़रूर है कि खुशी होती है कि लोग थोड़ा सा चलें दीनदारी की तरफ और चीज़ों की तरफ आते हैं तो अच्छा करें, बट इसको कैपिटलाइज ना करें, उसको चीज़ें नहीं करें कि कंपटीशन जायज़ है, बिल्कुल आपको करना चाहिए, बट कंपटीशन के अंदर फ्रॉडर्स और एथिकल आपका जो है ना वो हाथ से नहीं जाना चाहिए।
वो बिल्कुल ये आइडिया कुछ और हो जाता है। एथिकल वे में।
क्योंकि मैं जब ये करता हूँ चीज़ों को कि मैं ये बता देता हूँ कि आवाम किस तरह से जज कर ले।
हम्म।
अब जैसे बहुत इसको कम करते हैं, कंक्लूड करते हैं, जैसे एक एक सवाल होता है कि उनके लिए और आपको क्यों लें? ये सवाल क्लाइंट भी कर देता है और समझने के लिए करता है, ऑल्दो वो मुझे ही केस देते हैं।
हुँ। हाँ, ऐसे ही, ऐसे ही। When they come to evaluate वो ये देखते हैं कि हम आपको फिर क्यों ऑप्ट करें।
हाँ, वो ये ये मैं उसमें भी सवाल करता हूँ, अक्सर जगहों पे मैंने बात भी की है कि भाई एक तो मैं रोकने वाला किसी को नहीं हूँ, आप किसी के पास भी जाके करें, आपकी वैल्यूएशन अच्छी होनी चाहिए। जब आपका कंपैरिजन ख़राब होगा या तो या आप कंपैरिजन सही नहीं कर रहे, चलिए ख़राब वर्ड को भी हटा देते हैं, हम कह रहे हैं आप कंपैरिजन आप जो है ना वो सही तवाज़ुन से नहीं कर रहे हैं।
हुँ। हुँ। दुरुस्त।
अगर आपने मुझसे सवाल किए या अगर आप पीठ पीछे भी मुझे वैल्यूट कर रहे हैं, तो आप ये देखें कि आप कह रहे हैं कि एक बंदे से आठ साल का दस साल का एक्सपीरियंस है, खुद मुझसे कह रहे हैं ना कोई, और एक साल एक बंदे का बीस साल का एक्सपीरियंस है और उससे ज़्यादा का है, father was a consultant, Abu Bakr साहब मिले हुए हैं, बेटा कंसल्टेंट है, बड़ा भाई भी कंसल्टेंट है, छोटा भाई भी मरहूम वो भी कंसल्टेंट था, तो हमारी तो फैमिली बिल्कुल डिफरेंट।
हुँ। हुँ।
आपने रिसर्च किस बात की? आपको ये पता होना चाहिए कि भाई जब बीस साल, अच्छा वो अब कोई सवाल करे नीचे कमेंट आपको आए और कहे हमें कैसे पता बीस साल का, उसका भी जवाब है भाई।
वेबसाइट देख लें।
नहीं, वेबसाइट भी नहीं देखें, मैं बहुत आसान आपको हल बता रहा हूँ।
हुँ। अच्छा।
मेरी कंपनी प्राइवेट लिमिटेड, ठीक हो गया, एस ई सी पी के ऊपर जाएंगे, Security exchange commission of Pakistan, right, उसके ऊपर उसके ऊपर कंपनी वेरीफाई करने का ऑप्शन होता है।
ओके। हुँ। हुँ। commission of Pakistan, ठीक है।
आप सिंपल जाकर Superior Consulting प्राइवेट लिमिटेड या Superior Consulting को देखें, फैब दो हज़ार पाँच की रजिस्टर्ड है, तो उन्नीस साल तो ऐसे ही बनते हैं, तो ऑब्वियसली मैंने एक डेढ़ साल विदाउट उसके भी चलाया होगा।
हुँ।
तो ईजी एक्सेस, अब जब आप बात करें दलाइल के साथ आप बात, अदरवाइज फिर हाँ किसी को आप छेड़े तो हाँ ई बी टू के हवाले से, क्योंकि ये प्रोग्राम बहुत ज़्यादा है, हर बंदा हमें ये चाह रहा होता है, जैसे वो होता है ना कि दो जानवर कोई नाम नहीं लेंगे लड़ रहे हो, वो ज़्यादा भाई हड्डी मेरे बस मैं छीन लूँ, मुझे मिल जाए, ठीक है, तो पूरे के पूरे केस भी किसी को भी चले जाए, डजंट मैटर।
फैक्चुअल। हुँ। हुँ, मुझे मिल जाए। हुँ।
एक सवाल तो यही कि रिस्क तो जिसने अल्लाह ने देना है सबको देना है, फ्रॉडस्टर्स को भी दे रहा है, नॉन फ्रॉडस्टर्स को भी दे रहा है, ईमानदार को भी दे रहा है, बट डिपेंडिंग अपॉन आप खुद कैसे सेटिस्फाई होते हैं।
बेशक। हुँ, उनका रास्ता अलग है। Very right.
आपका भी तो कोई ज़मीर होना चाहिए ना कि आपका ज़मीर है कि यार मैं बेवकूफ़ बना के लोगों से केस लेता हूँ।
कोई कॉज़ है, च कोई पर्पस है आपका।
बट जब मैं ये बात करने जाता हूँ तो लोगों को शायद ये लगता है कि मैं अपनी शायद प्रचार ही कर रहा हूँ। देखिए मैं तो स्ट्रेट अवे, मैंने बहुत जगहों पर भी बात की हुई है, स्ट्रेट अवे मैं कहता हूँ कनाडा का करना है लाइसेंस कंसल्टेंट से कर लें जाके। मैं तो ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव हूँ लाइसेंस कंसल्टेंट का, हर जगह पता है, हर लोगों को पता है कि ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव आर सी Adil साहब, तो उनसे कर लें।
हुँ। हुँ।
अब इसमें लड़ाई किस बात की है?
हुँ।
अब मैं, क्योंकि हमारा कल्चर ऐसा है, इंतकामी कल्चर, गिराने वाला कल्चर, वो ये कहते हैं कि भाई उसके पास नहीं जाए बस मेरे पास आ जाए। अब इसके ऊपर कंपटीशन, कंपटीशन स्किल्स के ऊपर नहीं है। अब भी आप किस तरह से बात करें, ईमानदारी नहीं है, स्किल्स नहीं है, नॉलेज नहीं है, और फिर सर्विसेज नहीं है।
ईमानदारी के ऊपर नहीं है।
अब ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको लास्ट में आपको बता दूं कि ई बी टू की जितनी पिटिशन जो पाक, पाकिस्तान में अगर बन, पाकिस्तानी कंसर्न्स की हम बात करें, उसमें अगर किसी को देखनी भी हो और समझनी हो, और ये मेरे सारे क्लाइंट्स आके आपको दे, दे सकते हैं।
हुँ। हुँ।
इस वक्त मैं साढ़े चार सौ से ऊपर की पिटिशन बना चुका हूँ, कर चुका हूँ, और उसमें से आप नाइन्टी परसेंट जो है मैं खुद बनाता हूँ E B two N I W की।
EB2 की। EB2 की। ओके।
मैंने किसी, मेरे पास अच्छे खासे केस ऑफिसर्स मौजूद हैं ई बी टू के, वो फॉर्म्स करेंगे, प्रिंटिंग करेंगे, वो कर भी सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं दिया हुआ।
हुँ। हुँ।
क्यों? क्योंकि आपको एक्सेलेंस बरकरार, आपको स्टैंडर्ड बरकरार रखना।
आप पूरे पाकिस्तान में बताएं कि कौन सा कंसल्टेंट जो डायरेक्टर भी हो, ओनर भी हो और सीनियर कंसल्टेंट भी हो, बीस साल का तजुर्बा भी हो, वो बैठ के बना रहा हो और वो सारे काम करता है।
और फाइल्स भी खुद बना रहा हूँ। हुँ।
उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा अपने प्रोफेशन से मोहब्बत करनी पड़ेगी, एच करना पड़ेगा।
बिल्कुल, बिल्कुल, वरना पॉसिबल नहीं है ये।
आप ऑनेस्टली, अभी मुझे आज ही आज ही मुझे लड़के ने बोला, सर आप ये सारे काम आप असेसमेंट भी दे रहे हैं, आप पिटिशंस भी बना रहे हैं, आप केसेस में भी काम कर रहे हैं, आप घूमते फिरते भी नजर आ रहे हो तो मुझे।
हुँ।
मैंने कहा देखिए <laughs> ऐसे ही है।
आप podcast में भी आ जाते हैं। <laughs>
तो वो टाइम कैसे मिलता है, इसलिए उसको मैनेज करना पड़ता है। और जैसे कि जैसे हमारे भाई वसीम मदामी होते हैं, टाइम लगाते हैं ना पूरा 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 दिन आप लगा रहे हैं, तो वो आपको करने से मिल जाता है।
हुँ। हाँ।
तो इस तरीके से ई बी टू के अंदर अपॉर्चुनिटीज हर उस बंदे की है जिसके पास फोर इयर्स बैचलर्स डिग्री है
किसी भी प्रोग्राम की?
किसी भी प्रोग्राम की, लेकिन प्रेफरेबली स्टेम होना चाहिए।
ओके, उसके बाद फिर और और भी हैं।
प्रेफरेबली चार साल का मिनिमम आपके पास बैचलर्स हो और पांच साल का प्रोग्रेसिव वर्क एक्सपीरियंस आप प्रूव कर सकते हैं, ये मिनिमम रिक्वायरमेंट।
लोकली।
अदरवाइज अच्छा यह है कि मास्टर्स डिग्री हो, फिर एक्सपीरियंस की कोई कैद नहीं है,
अच्छा, 1 साल 2 साल का काउंट भी नहीं है?
फिर कोई मायने नहीं रखता ना, क्योंकि एडवांस डिग्री के ऊपर है वो प्रोग्राम ही एडवांस डिग्री के
ओके। सो बैचलर्स वालों के लिए तो एक्सपीरियंस के साथ ही अपॉर्चुनिटी है और मास्टर्स वालों के लिए विदाउट एक्सपीरियंस का मैटर।
एक्सपीरियंस है। मास्टर्स क्या विदाउट एक्सपीरियंस हो, एक साल का हो, दो साल का हो, हमारे पास दो दो तीन साल के एक्सपीरियंस वाले अप्रूवल है। मास्टर्स डिग्री होना चाहिए, पीएचडी वाला तो उससे और ऊपर आ जाएगा।
और advance senior degree.
Simple is that कि आप जो प्रपोज कर रहे हैं, आपका प्रपोज वो फाउंडेशन है पिटिशन की कि मैं करूंगा क्या आके वहां पर, मैं कौन सा प्रोजेक्ट, क्या इनोवेशन लेके आ रहा हूँ जिससे यूएस को फायदा होगा और उनके नेशनल इंटरेस्ट में होगा, हेल्थ में होगा, एजुकेशन में होगा, स्पोर्ट्स में होगा, साइंस में होगा, एरोस्पेस में होगा, कहीं पे भी आपका जो जो टेक्नोलॉजी में होगा, आप कर, कर सकते हैं।
स्पोर्ट्स में हो गया, मीडिया में हो गया, स्टेम में कहीं हो गया, टेक्नोलॉजी में कहीं हो गया।
लेकिन ज़्यादा तो स्टेम वालों को ज़्यादा वो अट्रैक्ट है, उनको चाहिए भी ज़्यादा लोग, तो वो ज़्यादा करते हैं।
हम्म।
अभी भी यूएससीआईएस की वेबसाइट पर स्टेम वालों का जो अप्रूवल रेशियो है वो नाइन्टी प्लस है परसेंट, नाइन्टी प्लस परसेंट जो है उनका अप्रूवल है।
अच्छा।
नॉन स्टेम, अब नॉन स्टेम का मतलब स्टेम वाले जो होते हैं साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स के अलावा लोग जो हैं वो फोर्टी फाइव टू फिफ्टी परसेंट का रेशियो उनका, मतलब दस में से चार पांच लोग हैं।
उसमें मेडिकल वाले भी आ जाते हैं? नॉन स्टेम में मेडिकल वाले भी आ गए?
मेडिकल वाले नॉन स्टेम में तो आते हैं, लेकिन मेडिकल की अपनी एक प्रायोरिटी है यूएस ईबी टू के अंदर, उसकी अपनी एक प्रायोरिटी है, मेडिकल की फील्ड के अंदर अप्लाई कर
यूएस में, EB2 में। ओके। यानी कि अगर स्टेम की प्रायोरिटी है तो मेडिकल वालों की भी स्टेम के बाद प्रायोरिटी है।
सकते, उसके ऊपर प्रायोरिटी है। और नॉन स्टेम के अंदर भी लोग अप्लाई करते हैं, लेकिन रेशियो उसका कम है। जैसे कि अभी आपने देखा होगा और शायद podcast में और मेरे अपना क्लाइंट खुद भी देखे, वो इंडोर्स कर देंगे, वो है फैशन डिजाइनर।
ओके।
फैशन डिजाइनर तो नॉन स्टेम के अंदर आता है, कैसे कैसे अप्रूवल, वो अप्रूवल वो उनका थ्री मंथ्स के अंदर विदाउट आरएफई अप्रूवल है जी।
हाँ, ये तो ना मेडिकल में है ना स्टेम में। 3 मंथ्स के अंदर ना मेडिकल में है ना स्टेम में है।
इसी तरीके से बैंक मैनेजर हमारे पास थे, हाँ बैंक का नाम नहीं लूंगा ना उनका नाम लूंगा तो, तो वो वो ब्रांच मैनेजर के अंदर, मैनेजमेंट के अंदर थे, उन्होंने अप्लाई किया, वो खुद से अप्लाई करके मेरे पास आए थे।
ब्रांच मैनेजर टाइप. <laughs> फैशन डिजाइनिंग वाला केस थोड़ा डिटेल में डिस्कस करें।
हाँ कर रहे हैं कुछ
उन्होंने किस फील्ड में फैशन किया, अ, यानी कि को डिग्री किया, और
डिग्री उनके पास मेरे ख्याल से मास्टर्स है, मास्टर्स है, हाँ कराची की यूनिवर्सिटी।
कराची के हैं? यूनिवर्सिटी कौन सी वाली है?
मुझे इतना उसका इतना याद नहीं कि उनकी यूनिवर्सिटी क्या होगी, लेकिन जो आपके फैशन डिजाइनिंग में होती हैं उन्हीं में से है।
हाँ, जो मशहूर दो यूनिवर्सिटीज हैं।
बट मुझे इतना याद है कि वो फैशन डिजाइनिंग के फील्ड के अंदर है और अच्छा है उनका। इवन हमारा जो यूट्यूब चैनल है उसके ऊपर उनका हमने पब्लिश भी किया हुआ इंटरव्यू।
हुँ।
तो वो रिक्वेस्ट जब हम करते हैं, कुछ क्लाइंट्स कहते हैं कि ब्लर कर दो और कुछ है, तो वो बेसिकली जो है वो फैशन, प्योरली फैशन डिजाइनिंग है।
ओके।
जब हमने केस भी लिया था वो मुख्तलिफ जगह से भी होकर सब लोगों ने डिस्करेज किया था। हमने लिया क्योंकि थोड़ा सा लेवल अच्छा लगा था हमें कि भाई उनका कुछ कंपनी भी चला रहे थे दिस एंड that, तो उनका जब हमने किया तो हो गया।
अच्छा।
इसी तरीके से बैंक वाले जो उन्होंने खुद अप्लाई किया, मेरे पास लेके आए छः आठ पेज की RFE, banking bank manager,
हुँ। बैंक से मुराद उनका प्रोफेशन क्या था? Bank manager, okay.
और वो उन्होंने अप्लाई किया। अब कहीं और जगह पर जाए, जब शुरू में masters M B का With experience, आठ दस साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस था, और खातून, उनका आर एफ ई आई, वो आर एफ ई मेरे, मेरे पास लेके आ गया, हैदराबाद से बिलोंग करते हूँ, वो खासतौर पर मेरे पास चल के आए, आर एफ ई मैंने बनाई, विद इन टू मंथ्स उनका पिटिशन अप्रूव हो गया।
Masters degree with experience. ओके. बहुत कम टाइम नहीं है? प्रोफाइल पे डिपेंड करता है।
ये शुरू ये शुरू की बातें बता रहा हूँ अभी, अभी तो चार पाँच छः महीने तक भी चले गए।
हाँ।
तो ये शुरू की प्रोफाइल ऐसी है कि लोग सवाल ही करते थे कि यार बैंक मैनेजर तो बहुत सारे, मेरा ही क्यों होगा?
हुँ।
तो फिर ये उनका जवाब
अच्छा वैसे अपार्ट फ्रॉम दिस इसके अंदर जो अ, फीस और जो लीगल चार्जेज़ हैं अ, कंसल्टेंसी चार्जेज़ के अलावा ऑफिशियल फीस कितनी है डॉलर्स में?
इस वक्त तो वन थाउजेंड फिफ्टीन डॉलर्स है E B two N I W की फीस है।
$1500
हाँ, वो क्योंकि इसके अंदर कुछ अमेंडमेंट्स हुई हैं, पहले सात सौ डॉलर थी, फिर सात सौ पंद्रह डॉलर हुई, इसके साथ उन्होंने कुछ एसोसिएट, हाँ एसोसिएट फीसेस भी लगाई हुई हैं जो कि अभी आजकल ये चल रही है।
बढ़ते-बढ़ते इतनी हो गई।
तो ये कुछ फीसेज हैं, कुछ आपको इवैल्यूएशन फीस ऑलमोस्ट हंड्रेड डॉलर के करीब करीब आपने पे करनी होती है अपने जो क्रेडेंशियल असेसमेंट की।
अगर मुझे यूएसए जाना है और ईबी-2 के थ्रू मेरा कोई चैनल बनता है तो मेरे पास बैचलर डिग्री और 4-3 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए या प्रोफेशनल
ये मिनिमम रिक्वायरमेंट है। आप जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा है। अक्सर लोग सवाल भी कर जाते हैं कि मेरे पास तो पब्लिकेशन नहीं है, आर्टिकल नहीं है, रिसर्च नहीं है, मेडल्स नहीं है।
हुँ, रिसर्च की। हुँ।
ये ज़रूरी नहीं है, ये अच्छाई में तो शुमार हो सकता है, ये एडेड एडवांटेज तो हो सकता है, और हो भी तो अच्छी बात है।
लेकिन इनका ना होना कोई डिसएडवांटेज नहीं है।
ये डिसएडवांटेज नहीं, डिपेंडिंग अपॉन आप प्रपोज क्या कर रहे हैं इंडिविजुअल, अपना प्रोजेक्ट आप क्या कर रहे हैं, किस किसको कर रहे हैं और उसको किस खूबसूरती से उनको डिफाइन कर रहे हैं और कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं जज को।
ओके, आप किस चीज़ को टारगेट हाँ।
तो ये काइंड ऑफ अ जज है कि जो सामने बैठा है उसको आपको कन्विंस करना है दलाइल से, अच्छे दलाइल से, रेफरेंसेस से।
हुँ।
अब मैं जितना ये जितने भी हजरात जो मार्केट में बैठे हैं, इनके कोई भी आपके, आप समझ लीजिए कि दो दर्जन से ज़ायद रिफ्यूज़ल केसेस मेरे पास मौजूद हैं। अब मैंने इसलिए कोड मैंने बहुत जगहों पर किया कि आप वो खुद भी गवाही दे देंगे, लेकिन मेरी बात अगर झूठ होगी तो वो रिलेट कर जाएंगे कि बारह पेजेस, तेरह पेजेस, सोलह पेजेस की पिटिशन, अब उसमें आपने थ्री प्रॉन्ग्स लिखने और अपने बारे में कहानी सुनानी है, तो आप तवज्जो से नहीं काम करें, आप इस पर काम करें।
अच्छा। हुँ। मैं भी उसी पे आ रहा था कि जो ल हुँ।
मेरे मैं,
मैं उसी पे आ रहा था कि जो केसेज़ अप्रूव हुए वो तो आपने बता दिए और वो तो कोई भी बता देगा। जो रिजेक्ट हुए हैं उनके समरात बताएँ किस वजह से हुए हैं?
मैं उसको बता देता हूँ। एक तो मैंने कहा कि दो दर्जन से ज़्यादा ज़ायद तो इन्हीं के केसेस हैं
जो रिजेक्ट क्या स्पेसिफिक रीज़न्स आपके पास क्या आए?
जो रिजेक्ट हुए, ठीक है। उसमें जो हमने देखा एक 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 बहुत ज़्यादा कंपेलिंग नहीं बनाई हुई, बहुत ज़्यादा डिटेलिंग नहीं है उसके अंदर, और उसके अंदर रिसर्च वर्क नहीं है, उसके अंदर मेहनत नज़र नहीं आ रही, और जो प्रपोज इंडेवर आपने पिक किया हुआ है वो इतना सॉलिड नहीं है कि जिसके ऊपर आप डिफेंड करके खेल सकें।
अच्छा। ओके। डिफेंस वीक है।
डिफेंस वीक है आपका उसका।
ओके।
तो वो वो उस वक्त आएगा जब आप खुद कंसल्टेंट बहुत एक्सपीरियंस्ड हो, आपका एनालिटिकल अप्रोच बहुत अच्छा हुआ हो।
हुँ। आपने कई बार उसको रिव्यू करके और वो किया हुआ।
हाँ, बिज़नेस करना और एक होता है ना प्रोफेशन के साथ सिंसेरिटी, प्रोफेशन के साथ जस्टिफिकेशन करना, वो एक बहुत इंपॉर्टेंट है।
हुँ।
बिज़नेस तो कर जाते हैं क्योंकि लोग आते हैं, माहौल अच्छा, लड़के लड़कियाँ देखा, अच्छा अपना एनवायरनमेंट देखा, उनकी जजमेंट नहीं होती कि भाई ये कि ये इतना रिसर्च वर्क इसके बंदे की या इनके लोगों की काबिलियत क्या है।
हुँ। इससे अट्रैक्ट होते हैं मार्केटिंग टिप्स से।
और ये ये 20-22 साल से भी अगर कुछ किया है, 20 सालों में कुछ तो किया होगा ना।
ऑथेंटिसिटी कितनी है? हुँ।
आपके पास क्या है, कनाडा में आपने क्या किया है, ऑस्ट्रेलिया में आपने क्या किया है, यूके में आपने क्या किया है।
हुँ।
तो ये डिफरेंस लोगों तक पहुंचाना लाजमी है, बजाय इसके कि हम ये बस करते रहे कि ना नहीं वो तो फर्स्ट मूवर एडवांटेज, आपने पहले वाली वीडियो में भी कहा था कि भाई फर्स्ट मूवर एडवांटेज का कोई मतलब नहीं।
हुँ। हर कोई चाहता है मैं फर्स्ट मूवर एडवांटेज ले लूँ, मेरे पास वो आ जाएँ।
हाँ हाँ, बट डिपेंडिंग ऑन the सर्विस बिजनेस में कौन सा फर्स्ट मूवर एडवांटेज होना चाहिए।
हाँ। <chuckles>
आप आपने मैंने पहले शुरू कर, आप ये कहें कि मैंने 100-200 वीजास करवाए हैं तो मैं हूं अब चैंपियन।
हुँ, कोई अपना अ, वो कहते हैं ना कि
मतलब आपको बताया, या आप बताएं यार मैंने 20 साल से 10 साल से जो है ना वो इतने लोगों को कनाडा ऑस्ट्रेलिया ये वो, इतने लोग मेरे पास इंटरव्यूज के लिए और चीज़ों आप दिखाएं ना, शो करें। हमें तो ये कहते हैं कि सीइंग is believing होता है, तो हमें भी कोई नहीं मानता।
हाँ, एग्ज़ैक्ट।
मैं जितनी बातें भी करता रहता, जिस करता रहता, लेकिन आप उसको कैसे रिलेट करेंगे, कैसे उसको जस्टिफाई करेंगे, तो लोग करेंगे। मेरे पास इतना भी होता है कि जो अच्छा रिफ्यूजल की जब आपने बात की तो एक तो ये मैंने बताया कि इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं होती। मेरे पास भी ऑलमोस्ट जब मैंने डॉक्टर साहबा के पास जब podcast किया था तो उस वक्त मेरे पास एक था, मैंने बताया बड़ा खुशी से। ऑब्वियसली जब आप कितने केस करेंगे आप हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड तो वैसे भी सही नहीं हो सकते, मतलब आप हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड रिजल्ट तो नहीं दे सकते किसी को भी।
हाँ, वो तो मैटर कर ही नहीं सकता।
मैं सारी बातें खुल के बता देता हूँ कि भाई मैं कर रहा हूँ, मैं कोई, हाँ मेरी कोशिश में, मेरी मेहनत में, मेरी स्किल्स में आपको कमी आए तो फिर आप लिखें, बोलें, करें, वो जायज़ है, आपका राइट है, कस्टमर राइट होता है उसका।
एक्चुअल तो हो ही नहीं सकता ऐसा। हुँ।
लेकिन अगर आप उसमें मेहनत ही नजर नहीं आएगी, दो दो पेज चार चार पेजेस के ऊपर मैंने फारिग किया हुआ, मेरे पास अभी केस है उनका, मुझे हैरान हुआ शुरू शुरू में जब आप फर्स्ट की बात कर रहे हैं तो वो शुरू शुरू के दो दो पेज का बना, दो पेज का पिटिशन आपने बना के बोला आप फारिग हैं, बेचारा रिफ्यूज हुआ, इंजीनियर IT का बंदा, अच्छी प्रोफाइल होने के बावजूद भी तो अफसोस होता है।
कॉपी पेस्ट। अच्छी प्रोफाइल होने के बावजूद।
मैंने कहा ठीक है, मैंने केस ले लिया है, मैं अप्लाई करूँ, ये दो दर्जन से ज़्यादा लोगों को अप्लाई करो, उसमें से हो सकता है आधे से ज़्यादा या आधे लोग अप्रूव हो जाएंगे, वो खुद आपके सामने आके बताएंगे।
हुँ।
मेरे पास जो अभी तक है वो Non-STEM refusal, Stem का तो कोई अभी तक भी अल्हम्दुलिल्लाह रिफ्यूज नहीं है, अभी तक नहीं है।
okay. एक भी नहीं है।
आगे हो जाए कुछ पता नहीं, लेकिन मैं बहुत चुन के केस ले रहा हूँ, बहुत अच्छे केस करता हूँ, कोशिश करता था।
हुँ। आप पहले ही रिफाइन केसेस लेते ना।
हाँ, रिफाइन डिफाइन आप कर रहे हैं और रिफाइन कर रहे हैं और स्क्रूटनी कर रहे हैं, सारी चीज़ें करने के बाद आपको लगता है कितने ईमेल्स के ऊपर मैं मना कर देता हूँ लोगों को। आपका जैसे टीचर्स आते हैं मेरे पास, प्राइमरी स्कूल टीचर, अब उसने कुछ दो जो है ना वो क्वालिफिकेशन ली हुई है, स्कूल में तजुर्बा है पढ़ाने का।
हुँ।
अब ऐसे शख्स का अफराद का जो है ना वो नेशनल इंटरेस्ट नहीं बनेगा टीचर का।
बात ये वहाँ इर्रेलेवेंट है बिल्कुल।
बहुत मुश्किल है उसको अप्रूव कराना। उससे ज़्यादा बेहतर है कि आप उसको मना कर दें। लेकिन ये अनटिल अनलेस के पास कोई रिसर्च है या कोई ऐसा कोई चीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं, मना तो नहीं है, लेकिन मेरा एक्सपीरियंस मुझे कह रहा है कि भाई ये नहीं हो सकता, तो उसको आप मना कर दें कि आपका नेशनल इंटरेस्ट अलाइन नजर नहीं आ रहा।
बिल्कुल, जब वो एक आपको 50% लेस देन
अनटिल अनलेस कि आप प्रोफेसर हैं, स्टेम के हैं और फिर आप ट्राई कर सकते हैं, तो फिर उसकी जवाबदेही दूँगा। हमारा काम तो एक अच्छा बना कर, तो मेहनत अपनी नज़र में आना चाहिए। और ये जो पहले मैंने कहा कि हमारे पास भी अभी 3 से 4 लोगों के रिफ्यूजल्स हैं, उसमें से एक आर एफ ई के ऊपर है और बाकी जो है वो बल-, बल्कि आर एफ ई नॉर्मली तो आर एफ ई भी होता है, स्टेट में तो यू एस वैसे भी रिफ्यूज़ नहीं करता, स्टेट में नहीं करता, तो in most of the cases.
ओके,
तो आपको पास जब आते तो हम उसके अंदर भी बहुत मेहनत करते फिर
दोबारा स- उसी लेवल से रिव्यू करते हैं।
ब-, पूरी पिटीशन दोबारा से उसको खोल के करना करना। मैं कल ही आर एफ ई पे काम करके बैठा हूँ उनका, अ, तो ऑलमोस्ट 50 पेजेस प्लस मैंने उसको जो है ना वो किया, इतना मैंने रिसर्च नहीं, पहले पिटीशन आपने किया, उसके बाद रिक्वेस्ट फॉर फर्दर एविडेंसेस आ जाते हैं कि यार हमें ये चीज़ें समझ में नहीं आ रही है, नेशनल इंटरेस्ट समझ में नहीं आ रहा, आपने जो एक्सेप्शन है वो डायरेक्टली नहीं करता, आपको एक चांस आपको दे देते हैं एक तरह से, आपको पता चल जाता है कि इस वक्त जज का मिजाज क्या होता है, जज के कमेंट्स आ रहे होते हैं तो उसका एक मिजाज पता चल जाता है कि ना इख्तलाफी नोट और ये और वो, तो वो आपको पता चल जाता है।
तो आरएफपी पहला स्टेप है? हम्म ओके, इसीलिए आपने कहा कि वो डायरेक्टली रिफ्यूज नहीं करते, वो आपको यहाँ बता देते हैं कि आप अपना केस रिव्यू कर लें। हम्म इख्तलाफी नोट, <laughs> चीफ जस्टिस साहब का इख्तलाफी नोट जिस तरह आ जाता है।
हाँ, तो ये आपके लिए फायदेमंद होते हैं एक्चुअली। फाइट करें आते हैं, फाइट करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी कन-, जो आपका क्लाइंट है, मैं अपना तो खासतौर पे बात कर रहा हूँ, मेरा क्लाइंट मार्केट में आपको नहीं मिलेगा।
हम्म
मेरा क्लाइंट आपको जाकर वो यही ज़रूर कहेगा कि सर हमने, मे-, अभी तक मेरे पास नोट रखा हुआ है क्लाइंट का जिसका रिफ्यूज़, उसने कहा सर हमने मेहनत बहुत की बट अनफॉर्चुनेटली रिफ्यूजल नहीं कि हम अब नए सिरे से दोबारा से प्रपोजल डिफर बना के करेंगे, and he is preferring Superior Consulting.
हम्म
वो भी तो कहीं जा सकता है जैसे दूसरे लोग उठ के हमारे पास आ रहे हैं,
वो आ- वो अपना केस रिफ्यूजल होने के बावजूद आपसे सेटिस्फाइड है, बात ये है।
सेटिस्फाइड है। तो ये, ये चीज़ों को होना चाहिए कि ये जितनी भी काम है, चाहे वो यूएस हो चाहे कनाडा हो, आप कोशिश करें। हम भी कई जगह पर चूकते हैं लेकिन जानबूझ के कुछ नहीं होता। एकदम जा आपसे पैसा बनाने पे लग जाएंगे तो फिर आपको वो जानबूझ के ज़िम्मे में ही आएगा कि आप तवज्जो नहीं कर रहे। गलती हो सकती है, इंसान हूँ, बहुत सारी गलती भी करता हूँ कई जगह पर, लेकिन कोशिश आपकी पूरी है, मेहनत आपकी पूरी है। 10 में से आपके 7 लोग 8 लोग सेटिस्फाई होते हैं, 2-3 लोग अगर नहीं भी होते तो ठीक है, ये इंसानी फितरत भी चीज़ें भी है।
तो उनको भी उनके ऊपर काम करने की ज़रूरत है।
हम कोशिश तो पूरी करते हैं कि यार 100 आउट ऑफ 100 ही सेटिस्फाई करने की कोशिश करें, टाइम देने की कोशिश करें, चीज़ें करने की कोशिश करें, तो ये सारी चीज़ें।
अच्छा, let's talk about USA में भी रिजेक्ट है कोई केस, कनाडा में भी रिजेक्ट है कोई केस, फिर एक रास्ता आता है जर्मनी का।
हाँ, वो तो मैंने कहते, हाँ, वो तो होता है। हम्म, हम्म।
बहुत सारे लोग उस तरफ देखते हैं और and you have examples I know. तो जर्मनी के लिए जो you know Germany is a high tech country और वहाँ पे भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, तो वहाँ पे ऐसे लोगों के लिए क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो यूएस और यूके से जो है वो हैं या कनाडा से
हाँ, देखिए टेक्नोलॉजी वालों को तो खासतौर पर देखना चाहिए जर्मनी को, यूरोप के स्टेम अगेन स्टेम आ जाता है, लेकिन टेक्नोलॉजी वाले जो आईटी वाले खासतौर पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गए, सॉफ्टवेयर साइड वाले हो गए, डेवलपर्स हो गए, डेटा एनालिस्ट हो गए, तो इन सबको जो है वो जर्मनी के लिए बहुत अच्छा मौका है ये।
स्टेम वालों अगेन सॉफ्टवेयर वाले, डेवलपर्स,
अभी फ- जू- जून में ही इन्होंने स्टार्ट किया।
अच्छा।
पहले जॉब सर्च वीज़ा था छः महीने का, अब ये है Opportunity Card के नाम से, जो इनके जब Opportunity Card, हाँ, और इसको जो इनके अपनी ज़बान में चेंसन कार्टे कहते हैं।
Opportunity Opportunity card, okay. German language में।
हाँ, अपॉर्चुनिटी कार्ड। तो अपॉर्चुनिटी कार्ड के अंदर इन्होंने पॉइंट सिस्टम मुतारिफ करा दिया।
उन्होंने यूएस यूके की तरह, कनाडा की तरह।
यू अब वो छः पॉइंट्स करने हैं, सिर्फ सिक्स पॉइंट्स ओनली।
अच्छा, अच्छा। क्या-क्या पॉइंट्स हैं?
अब पॉइंट्स है age, qualification, Work experience और आपका लैंग्वेजेस।
okay, okay. सही है। ये तो बड़ा बेसिक पॉइंट है।
बेसिक पॉइंट है, छः पॉइंट करने आपने।
हाँ।
इवन आपको जो है वो क्वालिफिकेशन के ऊपर ही ऑलमोस्ट चार पॉइंट मिल जाते हैं।
अच्छा।
एक्सपीरियंस पे भी आपको एक पॉइंट दो पॉइंट आपको वहाँ से छः पॉइंट तो वैसे ही उधर जाते हैं।
ओके।
फिर एज के भी पॉइंट्स हैं,
एज की मिनिमम
दो एक से दो पॉइंट आपके एज के भी आपको इस तरह से मिल जाते हैं।
एज में बन जाते हैं।
तो आप छः आठ पॉइंट दस पॉइंट आपको ऐसा आराम से बना सकते हैं। इवन जो एज क्रॉस कर दिया है उसके पास भी अपॉर्चुनिटी है, बट चांसेस ऑब्वियसली एक कंट्री जब इस तरह के प्रोग्राम खोलता है तो उसका एक मोटिव भी होता है ना, वो यंगस्टर्स को ज़्यादा प्रेफर करेगा।
हुँ। वो एनर्जी को अट्रैक्ट करता है कि यहाँ पे आके जो भी कुछ करे।
हाँ, एनर्जी का, हाँ, तो इसलिए हम कोशिश ये करते हैं कि ना फोर्टी बिलो फोर्टी वाले, क्योंकि बिलो फोर्टी तक थर्टी नाइन तक आपको पॉइंट्स एक पर भी मिल रहा है, थर्टी फाइव से बिलो आपको दो पॉइंट्स आपको मिल रहे हैं, तो आपको अपॉर्चुनिटी है।
हुँ। ओके, तो आपने इसमें Opportunity Card में केसेस किए?
अभी तो ये जर्नी, हाँ, अभी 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 तो स्टार्ट हुआ है समझे, एक महीना भी ऑलमोस्ट हो गया, अ, अभी जून में स्टार्ट हुआ है।
ओके।
अभी केस सबमिशन है। सबसे बड़ा जो मसला है पाकिस्तान के अंदर, खासतौर पर कराची में, जर्मन एम्बेसी से अपॉइंटमेंट लेना।
अ, बिफोर टू अप्लाई दिस?
हाँ, अप्लाई करने के लिए आपको एक अपना पूरा एक खद्दा बनाकर, अपने अपने डॉक्यूमेंट्स बनाकर आपने जो है आपने इंश्योरेंस करानी है, आपने आइल्स करना है बी टू का, बी टू लेवल पर आइल्स आपने करना है।
करने के लिए, ओके। Opportunity Card को अप्लाई करने के लिए यहाँ पे अपॉइंटमेंट है।
अगर आप सी वन लेवल कर लेंगे तो आपको पॉइंट्स एक और मिल सकता है।
तो आइल्स मैटर करेगा यहाँ?
अब C one is like seven हाँ करेक्ट, बी टू बी टू तो आपको करना चाहिए। आप लैंग्वेज कैसे प्रूव करेंगे, वरना जर्मन लैंग्वेज प्रूव करना पड़ेगी। तो दोनों के लिए बी टू का मतलब होता है फाइव है, हाँ फाइव बैंड, जीरो पॉइंट्स फाइव बैंड।
तो आइल्स के बैंड अगर हम देखें तो कंपैरेटिवली कनाडा में और उसमें जितना 5 है, कम है। हाँ, कम है, इतना हाई रिक्वायरमेंट नहीं है।
आप आपको करना चाहिए। अगर आपने करना है सेवन बैंड वाले भी हमारे पास है, लोग होते हैं, उसे उनको भी करना चाहिए, उनको एक पॉइंट एडिशनल मिल जाएगा, वो उनसे ज़्यादा बेहतर हो जाएंगे।
हाँ, लैंग्वेज में उनका पॉइंट बढ़ गया।
बट सिर्फ एक चीज़ है, क्योंकि अभी सबमिशन ही है अभी सबके, कोई भी दावा नहीं कर सकता ऑलमोस्ट।
अच्छा, कोई
कोई अगर कर भी तो सबसे पहले ये बेवकूफ़ चेक कर लेना चाहिए कि कहते हैं ना, बेवकूफ़ी बड़ी मारते हैं हमारे लोग कि भाई वो मई का दिखा रहे हैं, भाई मई में तो शुरू भी नहीं हुआ था प्रोग्राम।
हुँ।
तो प्रोग्राम जो है ये हम यहाँ जून फर्स्ट से जो है ना स्टार्ट हो गया, बहुत लॉन्ग अवेटेड प्रोग्राम था ये।
अच्छा, आपने बताया कि अभी 1 महीना ही हुआ है, लॉन्च हुआ है। ओके।
तो ये शुरू हो गया है, अभी सबमिशंस के ऊपर है, यहाँ से भी ये दुबई ऑफिस से भी हमारी होती है। तो ये तकरीबन भी दो आप फोर टू सिक्स वीक्स तो मिनिमम भी चाहिए होंगे सबमिशन के बाद। बट चैलेंजिंग पार्ट इज कि अपॉइंटमेंट्स आपको टाइमली मिल जाए, उसके लिए कुछ लोगों को वेट करना पड़ेगा। कुछ लोग इस वजह से भी नहीं अप्लाई कर दिया, अपॉइंटमेंट अपॉइंटमेंट नहीं है। भाई आप अपना तैयारी तो करके रहते हैं, फिजिकल अपॉइंटमेंट चाहिए ना, आप वीएफएस में जैसे अपॉइंटमेंट लेते हैं तो जाकर आपको देना हो सकता है इंटरव्यू आपको कर लें, हो सकता है आपको इंटरव्यू के लिए बुला लें।
तो क्या फिजिकल अपॉइंटमेंट चाहिए इसके लिए? वहाँ जाना होगा ऑफिस। ओके। ओके, फिर हाउ टू कंडक्ट दे नो कैसे करना है?
हाँ, वो वो आपको कर वो कर देंगे। और अब वीज़ा स्टैम्प अगर हो जाता है, आप चले, आपको एक साल आपको दिया जाएगा, आप पार्ट टाइम जॉब करें, मुख्तलिफ एम्प्लॉयर्स को लेके जॉब करें, जहाँ पर आपको समझ में आ जाए आप उसको रेजिडेंस परमिट में कन्वर्ट करा दें, वर्क परमिट करके। अब गवर्नमेंट ने चूंकि लॉ पास कर दिया है कि अब सात साल और अबव नहीं होगा सिटीजनशिप का मामला।
हम्म।
अब आप पाँच साल कंप्लीट करें और सिटीजनशिप ले लें जर्मनी की।
जर्मनी की बात हो रही है। ओके, तो ये जो Opportunity Card के थ्रू लोग जाएँ, अगर अभी तो प्रोग्राम शुरू हुआ है, वो गए वहाँ लैंड किया और एक साल दो साल काम किया, गेट सम एक्सपीरियंस और किसी इंडस्ट्री में कनेक्ट हो गए, स्पेंड फाइव इयर्स,
तो अपॉर्चुनिटी फाइव इयर्स करेंगे, फाइव इयर्स करेंगे तो आपको सिटीजनशिप अप्लाई करते हैं। गवर्नमेंट तो लॉ पास करती है ना, पहले ज़्यादा था ये। तो इसलिए जर्मन जर्मन जो जो कंट्री है जर्मनी की, उसके अंदर ये इस प्रोग्राम का आना एक वो कहते हैं ना कि ना अंधेरे में एक रोशनी के चिराग का काम कर रहा है, ब्लेसिंग है उन लोगों के लिए।
सात साल था। हाँ, एक ब्लेसिंग टाइप चीज़ है।
भाई आसान भी है, किसी कंसल्टेंट को ना भी ले, बहुत से लोग खुद भी अप्लाई कर रहे हैं, डजेंट मैटर। लेकिन करना चाहते हैं क्योंकि हम ही कहते हैं भाई देखिए बात ये होती है कि अप्लाई करने के लिए जैसे वो हर किसी को तो नहीं उठा के देंगे,
क्वालिफिकेशन वगैरह हम्म, ज़ाहिर है वो भी रिफाइन करेंगे,
आपको बेस्ट ऑफ द बेस्ट बनना है। अब उसके लिए आपको अच्छी अपनी एक पिटिशन टाइप का ये है वो कवर लेटर तैयार होना चाहिए। आप अपने आप को सेल भी तो करें ना कि आप करें, सिर्फ अपने डॉक्यूमेंट जमा करके करने, क्लाइंट आया था मेरे पास रिव्यू कराने के लिए, मैं ये भेज रहा हूँ, तो रिव्यू हमने चार्जेस लिया और ये ना भाई कवर लेटर किधर है
इफेक्टिव चीज़ बनाएं आप। हाँ <laughs>
नहीं वो तो लिखा हुआ नहीं है। बहुत बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई नहीं होती, आपको बहुत सारी चीज़ें करनी भी होगी, बल्कि है लेकिन वो डाउन द लाइन लोग नहीं पढ़ते हैं, नई चीज़ें करते हैं।
वो आपने समझनी होती है प्रोफेशनल लेवल पे।
आप कवर लेटर उसके तो लाए हैं, आपने चीज़ें बताएं, बेस्ट ऑफ द बेस्ट कैसे बनेंगे आप।
हम्म।
तो इसलिए ये प्रोग्राम जो है वो इसलिए मायने रख जाता है कि हाँ अगर कंसल्टेंट को लेके करेंगे तो हैसल फ्री हो जाएगा, अदरवाइज खुद भी अप्लाई कर सकते हैं,
इसके अलावा जर्मनी में क्या आप, यानी कि अपॉर्चुनिटी कार्ड के अलावा।
स्टडी कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं, और तो कोई चीज़ नहीं है। वर्क परमिट तो इसी तरह करना है स्टडी
अच्छा, जर्मनी में स्टडी फ्री है, ये एक मिथ है या इसकी रियलिटी क्या है?
ऑलमोस्ट आप यही समझ सकते हैं कि फ्री है, क्योंकि आप अपना आप, आप जो ब्लॉक अकाउंट, अच्छा बाय द वे जो इस प्रोग्राम में जो Opportunity Card है इसमें भी ब्लॉक अकाउंट होता है, तो ब्लॉक अकाउंट से ज़्यादा है मुझे।
What is block account?
ब्लॉक अकाउंट ये आपको लिविंग के लिए अपना पैसा चाहिए, ठीक है, वो आप अपने अपने ही पैसे बारह हज़ार बारह हज़ार दो सौ चौंतीस euro if I am not wrong, तो वो आपको चाहिए बारह हज़ार दो सौ चौंतीस।
अच्छा, फंड्स चाहिए जा जाके when you land over there.
नहीं, ये आपने पैसा अपने अकाउंट में, जर्मन बैंक अकाउंट के अंदर ब्लॉक कराना है और ये आपको पर मंथ पर मंथ आपको मिलेगा, फिर आप ही का पैसा आपको मिलेगा।
ओके, पहले अपफ्रंट, अपफ्रंट पहले,
जी जी जी, ये जर्मनी का स्टडी का भी यही रूल है और इसका इस प्रोग्राम Opportunity Card का भी रूल
और Opportunity Card का भी यही है। कितने यूरोस बताया आपने? बारह हज़ार।
twelve thousand two hundred and thirty four euros.
Okay, अच्छा, study program,
और बाकी चूंकि स्टडी हम इतना तो नहीं करते स्टडी के अंदर, बट ये क्या
how study program is different from the opportunity card, which is easier I mean to say?
देखिए Opportunity Card में अपॉर्चुनिटी है ना कि आपको आप स्टडी भी कर सकते हैं और काम भी कर सकते हैं।
ओके, और काम भी कर सकते।
काम करने की अभी आप पहले पहले पैसा खर्च करेंगे जितना भी है, क्योंकि ब्लॉक अकाउंट तो आपको करना ही है ना, और फिर आप पढ़ाई कंप्लीट करेंगे, फिर पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद आप जॉब्स वगैरह ढूंढेंगे और फिर आगे जाएंगे।
हम्म,
तो बेहतर ये है कि उससे कई ज़्यादा आप इस वाले प्रोग्राम किस जिसके पास भी मिनिमम भी one to two years work experience है तो उसको अप्लाई, और fourteen years of fourteen years of qualification, तो हमारा बीकॉम वाला भी क्वालिफाई करता है इसका।
वो Opportunity Card के लिए मिनिमम। हाँ, मैं वही कह रहा हूँ, बीए वाला भी कर जाता है।
हाँ, कर जाता है, depending about relevancy of the work experience, काम कितना अच्छा है।
वो कहाँ जाके कहाँ टक वो लगता है।
अब एक बंदा आ जाए बोले यार मैं तो क्लर्क हूँ, मेरे लिए तो मैं तो बीकॉम तो किया हुआ है ना, वो नहीं बनेगा।
हम्म, अब तो नहीं बनेगा ना बात।
केस को भी इवैल्यूएट करना बहुत ज़रूरी है आपको कि भाई केस में जान कितनी है, उनको क्या फ़ायदा है आपके आने से। ये सेमी स्किल्ड और लो स्किल्ड के ऊपर नहीं काम हो रहा,
हम्म।
उसके लिए अलग पाथवे होगा। लेकिन Opportunity Card के अंदर कुछ पॉइंट्स से चीज़ों को आपने अ, देखना है और उसके ऊपर अप्लाई करें, अपॉइंटमेंट्स मिल जाती हैं, तो इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको अभी नहीं मिलेगी क्योंकि बम्बार्डमेंट बहुत होती है। पूरा पाकिस्तान, पूरे लोग, पूरे दुनिया से लोग अप्लाई करते हैं, रश करते हैं।
जैसी कोई चीज़ लॉन्च होती है तो सब लोग उस पर रश मारते हैं और फिर कहीं जाके एक साल में फ़िल्टर हो जाते हैं।
हाँ।
फिर लोगों को आइडिया होता है कि ये चीज़ इस तरह नहीं थी, ऐसे थी और हम तो ऐसे ही इसके पीछे भाग गए।
जी।
ये ज़रा इशू है, रिफाइन होते होते टाइम लगता है।
हाँ, ऐसी हाँ, टाइम लगता है। फिर वो चीज़ें अ, अपने तौर पर डेवलप हो जाती है, टाइट होना शुरू हो जाती है, फिर वो छँट जाती है।
फिर रूल्स वो लोग रिफाइन करते हैं, रूल्स स्ट्रिक्ट कर देते हैं।
फिर आप तो बैक टू the पुराने programs, Canada immigration, Australia immigration, उसमें चला जाता है।
<laughs> वो आ जाते हैं। अच्छा Adil साहब, एक और भी अ, सिलसिला चलता है हमारे यहाँ, जो लोग रिजेक्ट हो जाते हैं किसी भी वीज़ा कैटेगरी से, तो फिर वो ये सोचते हैं कि यार किसी तरह से विज़िट वीज़ा मिल जाए और वहाँ जाके विज़िट पे हम वहाँ लैंड करें एंड then हम कोई जुगाड़ बना के कुछ और करके वो पीआर वगैरह ले लें।
ये तो हम अ, ये हम सबका पसंदीदा मशगला है और सबसे ज़्यादा ज़रूर।
<laughs> तो इसमें कंसल्टेंट कितना अच्छा कंसल्ट करके किस तरह से करते हैं, मुझे ये जानना है
देखिए, अगर अच्छा आप कंसल्टेंट कह रहे हैं तो अ- अव्वल तो वो आपको इस तरह की एडवाइसेज नहीं देगा,
कि ये विजिटर पे ये जुगाड़ ना मारे,
जुगाड़ में ना तो अच्छा कंसल्टेंट ही नहीं होना इसका मतलब अगर वो बात है।
<laughs>
देखिए, बात यह है कि कंसल्टेंट अच्छा वही होगा जो आपको लीगल पैरामीटर्स पे लेके चले, आपको सारे इन एंड आउट्स आपको बता देगा, पहली बात तो ये।
हम्म।
लेकिन ना आपने सवाल कर भी दिया है तो मैं उसका आपको जवाब नॉर्मल इसमें बता देता हूँ कि अच्छे को छोड़ दें, मैं सिर्फ कंसल्टेंट्स का आपको बता देता हूँ कि कंसल्टेंट आपको ये बात कर सकते हैं कि आपका केस को इवैल्यूएट करें, वो भी अच्छे कंसल्टेंट में ही आएगा कि आपको इवैल्यूएट के पहले चांसेस तो देखें आपके कि आपका केस जो है वो डूएबल, आपके कितने चांसेस हैं।
हम्म।
ऑल्दो कोई लिख के नहीं दे सकता, इसकी कोई कोई ऐसी कोई कैलकुलेशन और चीज़ें नहीं है, कोई बैरोमीटर नहीं जहाँ आप चेक कर नहीं होता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन अपने आप से और क्लाइंट्स के साथ सिंसेरिटी अगर है तो वो आपको बता देगा कि ज़ैद आपके केस के अंदर देखिए फंड्स नहीं है, आपके पास जो है ना ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, तो आपके चांसेस बहुत कम है, अब आपकी चॉइस आप करना चाहें।
हम्म।
कंसल्टेंट का काम है कि भाई कोई भी जैसा भी केस आता है, अगर क्लाइंट की रजामंदी है और क्लाइंट कहता है नहीं मुझे अप्लाई करना ही करना, उसको सारे फैक्ट्स आपने बता दिए, आपने कह दिया कि भाई आपके जो है वो चांसेस अगर कम है और वो फिर भी बजिद है कि नहीं मैंने तो चांस लेना है, तो फिर उसका काम ये रह जाता है कि वो अच्छे से अच्छा कोशिश करे कि सारे डूज एंड डोंट्स को मीट करे और करने के बाद कहे कि हाँ आप सेटिस्फाई, अब बेहतर रहे एप्लीकेशन उसको सबमिट करते हैं।
हम्म। हम्म। मीट करवाए,
यहाँ तक कंसर्न काम कर सकता है। उसके बाद की जो पॉसिबिलिटीज हैं वो सारी की सारी इन अ स्लैंग लैंग्वेज जुगाड़ के ऊपर है, आपकी सेटिंग के ऊपर है। मैक्सिमम पाकिस्तान के अंदर लो, लोग हैं अनफॉर्चुनेटली सॉरी टू से, वो सही तरीके से काम नहीं करते हैं और ना वहां पर उनकी सेटिंग, मतलब दो नंबर में भी एक नंबर नहीं होता ना, तो उसके अंदर वो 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 नहीं करते कि वहां जाने के बाद भी आप ब्लैकमेल हो रहे हैं, बीस हज़ार डॉलर से मिनिमम आपको बता रहा हूँ मैं तो चालीस पैंतालीस हज़ार डॉलर से स्टार्टिंग होती है बोली आपकी कि वर्क परमिट मिल जाए।
उसको पसंद भी नहीं करते। हाँ। <laughs> अच्छा।
साथ साथ आप विजिटर वीज़ा पे क्या कर सकेंगे कनाडा वो डन बेस वाला पैसे ले लिए और फिर वो बंदे को ढूंढते भी रहे या तो आप या उसने करा दिया तो जो एम्प्लॉयर था वही माशाल्लाह फिर वो हमारे लोगों में से तो वो जो है ना उसको ब्लैकमेल करा, नहीं बताओगे ना तो देखो मैं शिकायत कर दूंगा तुम्हारी, तो वो बेचारा फंस जाता है।
वो डन बेस वाला सीन। <chuckles> हुँ।
ये यूके में भी होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें उसे अवॉइड अगर करके अगर आपकी ड्यू डिलिजेंस अच्छी है और आपको लगता है कि कोई आपको हेल्प कर रहा चाहिए तो फिर भी करना चाहिए, अदरवाइज ये रिकमेंडेशन, ये सिर्फ हम बात कहता है कि ये कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं है।
ओके।
पता चला आपने वो काट के उसमें किसी ने लगा दिया, सब कह रहे थे कि ना ये गलत जो है, ऐसा नहीं है। आपने अगर सही काम करना है तो विजिटर वीजा के ऊपर जाकर एक आपने लीगली हो सकता है, आपने जॉब के लिए खुद कोशिश करें, खुद जाकर आप चेक करें कि आप क्राइटेरिया एम्प्लॉयर से बात करें, एम्प्लॉयर अगर आपको करता है तो आप नॉर्मल वे के अंदर वर्क परमिट या जो भी आपको एक्सप्रेस एंट्री के अंदर आपको करना है, आपका एम्प्लॉयर आपको हेल्प करेगा।
क्राइटेरिया मीट करते हुए।
और एम्प्लॉयर चूंकि जेन्युइन अगर होगा तो आपसे पैसे नहीं लेगा ज़्यादा, लेगा ही नहीं, पहली बात तो ये।
हुँ।
और अगर ऑफिशियल फीस वगैरह की बात है तो आपकी उसके अरेंजमेंट है दो तीन हज़ार चार हज़ार डॉलर जो भी बनता है उसका। देखिए चालीस पैंतालीस हज़ार पचास हज़ार डॉलर इट्स हेल ऑफ अमाउंट, फिर उसमें भी कोई श्योरिटी नहीं है।
हुँ।
हमारे यहाँ एक और मैं आपको गेम बता दूं, आपके दोस्तों से कि लोगों तक बात पहुंचे, जितना भी लोग काम करें, मैं देखा, मैं बहुत माइन्यूटली कभी देख भी रहा होता हूँ और देख रहा होता हूँ, जिसमें एक ट्रैवल एजेंट्स भी हैं, चीज़ें भी हैं, लोग क्या करते हैं, कोट ज़्यादा करते हैं अमाउंट, और उसमें से कहते हैं चार हज़ार पाँच हज़ार डॉलर दरम दे दो आप, जैसे
अमाउंट। और नेगोशिएशन की स्पेस छोड़ देते हैं।
इस स्पेस भी और अब उसका काम है मैक्सिमम चार पाँच हज़ार छः हज़ार डॉलर, चार छः हज़ार दरम, दो चार लाख रुपए कमाने का।
बना लेना। हुँ।
देखिए कोई इसमें बुराई नहीं है कि आप अपनी सर्विसेज के चार्जेस लें, but the only problem is कि अगर कोई शख्स, कोई कंसल्टेंट कहता है कि मैं वर्क परमिट करा के दूंगा और एम्प्लॉयर का वो निकाल के दूंगा, तो सिर्फ एक इतने से पैसे की जिसका कोई कंफर्मेशन अगर नहीं है और उसके ऊपर आपको अप्रूवल और वीज़ा भी नहीं मिल रहा है, आपने तो पैसे ज़ाया किए उसको, आपको पैसे बाद में लेना चाहिए थे,
हुँ। हुँ। और ये बात और वैसे ये बात कोई कर ही नहीं सकता ना, क्योंकि ये तो अथॉरिटीज़ का काम है।
कर भी नहीं सकता। अब चूंकि उसको तो का अब उसमें ही पैसा बन जाता है। मैं अगर काम करता, मैं ठीक है, हम भी इस तरह से नॉर्मल, लेकिन हम गारंटी नहीं ले रहे, चीज़ें नहीं कर रहे हैं, लेकिन उसमें कोशिश ये करते हैं कि भाई आप दयानतदारी का आंसर आप लगाएं, जो केस डुएबल उस पर काम करें, उस पर आप टाइम भी लगाते हैं, उससे तो कोई जो है ना वो नहीं है, हाँ स्ट्रांग होता है।
हुँ। एक एक्सपेक्टेशन होती है कि इतना स्ट्रॉन्ग है, एक एक्सपीरियंस बेस पता होता है।
बट आप जब वर्क परमिट अपनी जेब से कुछ चीज़ें निकाल के दे रहे हैं तो उसके ऊपर आप जो है ना वो डन बेस का भी बात करते हैं, चीज़ें करते हैं, तो यहाँ पर लोगों को थोड़ा सा अपना कान खड़े रखने चाहिए, आंखें खुली रखनी चाहिए, और फिर हम आंखें बंद करके जब केसेस दे देते हैं ना तो उसके अंदर आपका जो है वो गड़बड़ हो जाती है।
<chuckles>
तो वर्क परमिट हो गया, ये चीज़ें हो गई, इसके ऊपर बहुत ड्यू डिलिजेंस की ज़रूरत है, खासतौर पर एहतियात करें पाकिस्तान से। और विजिटर वीज़ा के अलावा आपके पास कोई और ऑप्शन जब नहीं रह जाता तो ऑब्वियसली आप, आपको यही होता है कि मुझे विजिटर वीज़ा सस्ते में मिल जाए, मैं पहुंच जाऊं और वहाँ पर कोई ना कोई मुझे कोई जुगाड़ मिल जाए।
वहाँ पे अगर कोई जुगाड़ तो नहीं कहेंगे, वहाँ पे अगर कोई चीज़ पॉसिबल है, तो वो एम्प्लॉयमेंट बेस आपको एम्प्लॉयर ने कोई ऑफर दी।
हम्म। एम्प्लॉयमेंट बेस्ड होता है, या आप एंटरप्रेन्योर के जैसे ऑप्शन है, जैसे आपने कहा जैसे कि ना ई टू आप कर लेते हैं, आप यूएस में जाके आप ई टू कर सकते हैं, लेकिन आपके पास इतना फंड्स होना चाहिए, आप ई टू वहाँ, वहाँ जाके भी कर सकते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो ये इस तरह की चीज़ें आप लीगल वे में ज़्यादा करेंगे और रहेंगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। जितना भी ज़्यादा जो लॉस ऑफ मनी होती है वो इसी तरीके से होती है।
अब कुछ कितने भी लोग हम हम भी जैसे काम करते हैं, अभी मुझे आज भी एक मैसेज भी आया था हमारे, बहुत सारे लोग बहुत सारी चीज़ें नहीं समझते कि आपने इनिशियल अमाउंट देने के बाद जो बंदा काम कर रहा है और उसने एफर्ट किए, इससे उसको अलग रखना पड़ेगा कि मैंने वर्क परमिट की किसी को ऑफर नहीं की या मैंने अपनी जेब से निकाल के नहीं दी है।
हम्म। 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 सही।
एक चीज़ होती है कंसिस्टेंसी के अंदर एक दयानतदारी से आपने वर्कआउट किया, वर्क हार्ड किया है और आपको फिर आउट ऑफ द वे जाकर भी जो है वो हेल्प भी अगर कर रहा है तो फिर उसके रिगार्ड होना चाहिए।
हम्म।
हमारे ये भी नहीं होता। मैं ऐसे बहुत सारे केसेस पे काम कर रहा होता ही कर रहा था कि मैंने इनको ऑस्ट्रेलिया के लिए सर्विस दी और कनाडा का फ्री ऑफ कॉस्ट, इसके लोग दस दस बीस बीस हज़ार डॉलर चार्ज करते हैं।
ओके।
और उसमें अगर ज़रा सी अगर स्पेलिंग मिस्टेक हो जाए तो बोलेगा भाई आपने तो, भाई मैं तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट करके दे रहा हूँ, तो उसका एहसान मानना चाहिए, चीज़ें करना चाहिए, थैंकलेस वाली बात हो जाती है।
हाँ, वो थैंकलेस वाली बात है।
तो ये सारी चीज़ें होती हैं और हर चीज़ हर तरीके के लोगों को हमें सामना करना था। लेकिन मुझ-, मुझे ये होता है कि मैं ऐसे आप जैसे वो जो podcast जो लोग बहुत देखते हैं और, और जो यंगस्टर्स आप लोगों को फॉलो भी कर रहे होते हैं, उनके तहत मैं बात अपनी तो कम से कम पहुँचा, क्योंकि हर किसी को बैठ के समझा तो नहीं सकते आप।
हाँ, एक राइट मैसेज बंदा डाल दे।
तो आप कहते हैं कि यार मीडिया के थ्रू जो स-, देखेगा, सुनेगा, समझेगा, उसको एटलीस्ट, अ, विजन पता चल जाएगा कि Superior Consulting या Adil Ismail का विजन क्या है, काम करने की तरतीब क्या है।
हम्म।
और वो वाले उसमें तो काम ही नहीं कर रहे ना, बस आ जाओ तुसी, मैं तो थोड़ा करा दूंगा जी, तो वो वाला काम तो हम टिकट तैयार है, अभी, अभी कटाओ भी चल जाएगा।
हम्म। टिकट तैयार है, सामान बांध लो।
तो ये इससे आवाम को निकलना चाहिए, आवाम को कंसर्न्स के पास जाना चाहिए to improve the chances of success.
अच्छा, एक पॉइंट मुझे याद आया, Can Plus, Can Plus is in between the professional category और ये इसका क्या सीन है?
जी नहीं, Can plus जो है विजिटर वीज़ा के लिए होता है बेसिकली। आपके पास यूएस का अगर वीज़ा है तो आपको कनाडा फैसिलिटी दे रहा है कि आप Can Plus के ऊपर आप अप्लाई करें, जिसके अंदर आपको फंड्स वगैरह की ऐसे जरूरत नहीं होगी दिखाने की।
Only for the USA visitors and not from here.
ji नहीं, अगर आप यहाँ पर भी यूएस का विजिटर हो, वीज़ा लेके बैठे हुए तो आप Can Plus में अप्लाई कर सकते हैं।
नहीं है यूएस का विजिटर ना, मैं मैं यहाँ हूँ, कर ही नहीं सकते, एलिजिबिलिटी नहीं है।
आप नहीं, वो फिर आप नहीं कर सकते ना, कनाडा, कैनेडा, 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 हाँ, आप तो नॉर्मल विजिटर वीज़ा पे जाएंगे।
Okay okay, Can Plus है ही उनके लिए जो यूएसए से हैं।
Normal visitor visa पे यूएस वीज़ा आपके पास अगर वैलिड है तो आप अप्लाई कर
ओके, अच्छा, कंसल्टेंट्स तो बहुत सारे हैं एंड बल्कि ट्रेवल एजेंट्स भी सम सॉर्ट ऑफ कंसल्टेंसी कर रहे होते हैं, जो हज उम्रे वाले होते हैं और वो भी कनाडा भेज रहे होते हैं, अमेरिका भेज रहे होते हैं।
जी जी माशा
I know तो how to choose and how to identify a consultant is is quality consultant and have a good legal knowledge.
देखिए, बहुत सारी चीज़ें इस पे फैक्टर होगी, इसमें भी काफ़ी लंबी बात हो सकती है, बट मैं आपको बहुत चीज़ें ज़्यादा इसमें से ब-, बता दूंगा। देखिए, कंसल्टेंट्स का कंपैरिजन ट्रैवल एजेंसी से तो है ही कोई नहीं, ठीक है ना।
They are not actually consultant.
हाँ, इस हाँ वो एक्चुअली नहीं है। अब यहाँ पर चूँकि पाकिस्तान में हर चीज़ बिकती है, हर चीज़ होती है। देखिए ना, आप इसकी ऐसी मिसालें आप अपने अ, करीब करीब में अगर आप देखें, नज़र दौड़ाएं, तो आपको एक डॉक्टर आगा खान में भी बैठा हुआ मिलेगा और सदर में जो है ना वो चाइना में जो दांत निकालने वाला था वो भी आप वो भी मिलेगा।
हम्म। <laughs> वो मिलेगा।
अब डिपेंड करता है आवाम के ऊपर वो कहाँ जाना चाहती है और कहाँ समझना चाहती है। वो कहते हैं नहीं आगा खान में बहुत पैसे लगेंगे, ठीक है।
हम्म।
और वो कहते हैं यार जो बाहर है जो आप उसको क्या कहते हैं वो अ, हकीम टाइप लोग जो होते हैं वो तो नीम हकीम वो वाले जाल तो, तो वो उनके पास भी तो जाके लोग इलाज कराते हैं ना।
हम्म। खतरा है जान। <laughs>
अब इसका कोई इलाज नहीं है, एक अवाम आपको मिलेगी ऐसी, हमारा वो टारगेट ही नहीं है।
एक सेक्टर, एक सेगमेंट है ही।
हाँ, आप सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा बोल सकते हैं, ये बात आके बता सकते हैं, लोगों को गाइड कर सकते हैं इसके अंदर।
हम्म।
तो कंसल्टेंट जो है उसके लिए तो आपको बहुत सारी चीज़ें फैक्टर, जैसे हमने शुरू में कंपैरिजन नंबर ऑफ एक्सपीरियंस सिर्फ काउंट कर लें तो बहुत बड़ी बात है आपको।
हम्म। हाँ, और ये अगर कोई ये देख ले तो शायद उसको यहीं से आइडिया हो जाए।
उसके भाई स्टैंड कैसे कर रहे हैं, सवाल तो ये ना, मैं तो बहुत सारी तमीज़ बात सकता हूँ, बहुत सारे आर्गूमेंट दे सकता हूँ आपको और आपको लोगों को जो लोग मुझे काउंटर करने की कोशिश कर रहे हैं या जैसे करते हैं।
हम्म।
मैं कहा ठीक है भाई, आप कुछ भी नहीं करें, आप तो कोई जी, जीत और हाथ की तो सीन तो नहीं है ना।
हम्म।
हम तो ये कह रहे हैं कि भाई ठीक है, अवाम को सिर्फ ये आगाही तक पहुंचा दे कि भाई कंपैरिजन कर लें, मेरे 20 साल का तजुर्बे का निचोड़ क्या मिला मुझे, या 20 साल के अंदर मैंने कितने लोगों को भेजा और कितने लोग मुझसे नाराज हुए, कितने लोग नहीं।
हम्म।
ये तो नहीं कह रहे कि 100 आउट ऑफ 100 ही मैंने भेजे होंगे।
एटलीस्ट बंदे को इतना स- अ, वो होना चाहिए कि हाँ।
मतलब आप स्टैंड कर रहे हैं तो कोई वजह भी ना स्टैंड करने। नए आने वाले भी हैं, ठीक है, आना चाहिए, हम हर किसी को नहीं करें कोई हाँ हाँ, और कंपीट अगर करनी है किसी से करनी है तो वो सिर्फ इतनी सी बात कर ले कि भाई आपने ऑनेस्ट बेस आप करें, अपनी स्किल्स बेस, अच्छी स्किल्स के साथ यूटिलाइज करें।
टेंजिबल रिजल्ट्स तो बंदा देखे ना एटलीस्ट, किसी को भी लेते वो। हम्म।
बाकी कंपटीशन देखिए, मैं आगे कहूँगा किसी को और कोई आके मुझे कहेगा तो ऐसा नहीं हो सकता। सिर्फ और सिर्फ आप फ्रॉड एलिमेंट्स को, आप जो फैब्रिकेशंस को अपने साथ से अलग कर दें, खुद ब खुद बरकतें आ जाएंगी, खुद ब खुद आपको कंपीट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप बहुत ऊपर चले जाएंगे, बहुत आप, आपको जो है ना वो लोग रिएक्ट करेंगे।
Very right, वेरी राइट.
पैसा बनना सक्सेस नहीं है, इज्जत बनना सक्सेस है।
ऐसे ही, ऐसे ही।
तो इसलिए कंसल्टेंसी जो है ना वो
अच्छा, apart from USA, Canada, Germany and a lot of things we have gone through, STEM category पे फोकस है सभी का, बट पाकिस्तान में स्टेम कैटेगरी के अलावा बहुत सारे लोग हैं, you know, and आपको पता होगा, आपके पास लोग आते भी होंगे।
जी जी।
जो लोग नॉर्मल हैं, बिजनेस कैटेगरी, बिजनेस की एजुकेशन से हैं या मेडिकल की एजुकेशन से नहीं है, IT की एजुकेशन से नहीं है, क्योंकि यहाँ पे इसके अलावा भी और बहुत सारी कैटेगरीज हैं ना एजुकेशन की, उनके लिए आप क्या सजेस्ट करते हैं?
नहीं, इस वक्त तो हाई टाइम है।
You know पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं इस वक्त कि अगर हम पिछली podcast की बात करें तो उस वक्त फिर भी बेहतर हालात थे, और अब जो बिजली की प्राइस और टैक्सेस और नया बजट, ये सब इम्पैक्ट करता है, लोगों की सोच और ज़्यादा एग्जैजरेट हो गई कि अब तो बस यहाँ से निकलना है,
जी जी। फिर और आगे चल हम्म, हाँ, राइटिंग सिचुएशन है जी, हम जो है ना थोड़ा सा पीछे की तरफ जा रहे हैं और अनफॉर्चुनेट है और और वो हमें तो ज़्यादा फील होता है क्योंकि हम बहुत ज़्यादा डायरेक्ट रिलेट कर रहे हैं।
और मुसलसल जा रहे हैं, कोई स्टॉप नहीं लग रहा। तो हर बच्चा, हर बड़ा, हर जवान, जो प्रोफेशनल है वो भी, जो नहीं है वो भी, जो बेचारा लेबर में है वो भी यही सोचता है कि यार मैं यहाँ से कैसे निकलूँ। तो मैं आपसे यही वो करना चाह रहा हूँ कि जो लोग स्टेम में भी नहीं है, मेडिकल में भी नहीं है, नॉर्मल एजुकेशन में है।
वो भी ट्राई करें। देखिए तीनों कंट्रीज बहुत सही हैं, कनाडा है, ऑस्ट्रेलिया है, बट क्योंकि अब ज़रूरत क्या है मुल्कों की, वो इस वक्त ज़रूरत बनी हुई है स्टेम मेडिकल वाले लोग, ठीक है।
हम्म।
ऑस्ट्रेलिया में भी देखेंगे तो इन बेइंतहा ज़्यादा लोग स्टेम के अप्लाई भी हो चुके हैं, उनका कट ऑफ बहुत हाई है।
EB2 इस वक्त जो है ना वो जिस तरह शुरू में भी कहा कि बहुत एक खुश आइंद बात है कि ये प्रोग्राम आ गया तो लोग अप्लाई करें। इसमें नॉन स्टेम भी स्टेम भी है, रेशियो हमने बता दिया, लेकिन जो 40-50% का रेशियो है तो तब भी अप्लाई तो करना है ना, हमने चांस तो नहीं छोड़ना यार इसका नहीं।
हम्म। जैसे
तो नॉन स्टेम के लिए EB2 और खासतौर पर जो एंटरप्रेन्योर्स हैं और स्टार्टअप वाले लोग हैं जिनके पास इनोवेटिव आइडिया है, वो भी EB2 NIW, क्योंकि लोग समझते हैं कि EB2 NIW जो है वो सिर्फ और सिर्फ स्किल वालों के लिए काम करता है।
कुछ काम करने के लिए आइडिया है, जैसे कि आपने एंजल इन्वेस्टमेंट और ईसी वीसी का बताया।
EB2 NIW medical वालों के लिए भी काम करेगा, EB2 NIW जो है वो एंटरप्रेन्योर के लिए काम करेगा।
हम्म।
तो अगर किसी को बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है, स्टार्टअप के अंदर चालीस पैंतालीस हज़ार डॉलर कंसल्टेंट को नहीं देने आपने, और ICT के अंदर बीस पच्चीस हज़ार डॉलर के ऊपर नहीं आपने जाना, तो EB2 apply करें।
हम्म।
यूएस कंट्री का कंपैरिजन तो कोई नहीं है, वो तो बहुत सारी बात हो सकती है, लेकिन अगर यूएस आपका मनपसंद है और पसंदीदा डेस्टिनेशन है तो आपके पास स्टार्टअप है तो आप ज़रूर स्टार्टअप पेश करें अपना, और उसमें आप कम लागत के ऊपर आप इस इसके थ्रू ग्रीन कार्ड हासिल कर सकते हैं फॉर your family. Maximum आपको देखें पाकिस्तान में दो ढाई साल के अंदर का प्रोसेसिंग टाइम है, लेकिन बाहर ममालिक में ओवरसीज सऊदीया हो गया, कतर हो गया, ओमान हो गया, लोग ऑस्ट्रेलिया से हमारे पास, यूके से, यहाँ पर टाइमलाइन आपको कम मिलेगी वीज़ा ग्रांट की।
हम्म। हम्म।
पिटीशन अप्रूवल की जो टाइमलाइन है वो तीन महीने से लेकर छः महीने के दरमियान कहीं पे भी हो जाती है। तो ये आपको फ़ायदा करता है कि ये जब लोगों तक बात पहुंचेगी कि EB2 entrepreneur और बिजनेस के लिए काम करता है, तो उनको ये समझ में आएगी कि हाँ ये सिर्फ स्किल के लिए नहीं है, ये एंटरप्रेन्योर्स के लिए और मेडिकल वालों के लिए भी उसी तरीके से काम करता
हम्म। Let us talk finally, इसको हम कंक्लूड करते हैं कि जो मिसकंसेप्शंस हैं related to consultancy, related to the, we have discussed the visa categories and the visitor वाला अच्छा आपने हाईलाइट किया, और मल्टीपल कैटेगरीज का एक मिसकॉन्सेप्ट है कि ये इस तरह है, ये उस तरह है।
है। जी।
I want कि आप उसको ज़रा हाईलाइट करें और लोगों को बताएं कि ऐसा ऐसा जैसा जैसा समझा जा रहा है ऐसा ऐसा नहीं है।
बेसिकली किस मायने में आप पूछना चाह रहे हैं कि अगर अगर क्या कंसल्टेंसी को चूज करने के हवाले से बात करेंगे हम?
नहीं, वीज़ा कैटेगरी को चूज़ करने में मिसअंडरस्टैंडिंग करते हैं कि मेरी तो क्वालिफिकेशन भी, लाइक एक केस ले लेते हैं, एक फार्मासिस्ट है कोई, अ, उसने डी फार्म किया हुआ है, फार्म डी की डिग्री है उसके पास, एक साल का तजर्बा है।
हाँ। हाँ।
अब वो ये समझता है कि मैं किसी भी कैटेगरी में फॉल करता हूँ, मैं इस टाइम में नहीं करता तो मैं यहाँ करता हूँ, वहाँ करता हूँ। अब वो उसके पास अपने उसके कॉन्सेप्ट है ना, पाकिस्तानी स्टाइल है कि भाई मुझे तो मिल जाना चाहिए था, उसका रिफ्यूज़ल आ गया।
हाँ, हाँ।
अब उसको नहीं समझ आ रही कि रिफ्यूज़ल क्यों आया है, उसको आप बता दें।
देखिए मुख्तलिफ ऑक्यूपेशन की मुख्तलिफ रिक्वायरमेंट हो सकती है। ये ये एक अच्छे डॉक्टर की और अच्छे वकील की जिम्मेदारी है, अच्छे कंसल्टेंट की जिम्मेदारी है कि वो इवैल्यूएट करके उसको बताए।
ऐसे ही है।
मिसाल के तौर पर आप जैसे आपने case study बताया कि भाई फार्मासिस्ट है या डॉक्टर है।
हम्म, हम्म,
अब हमारी पहली प्रायोरिटी होती है कि अगर मैं इनको लेके जाऊँ तो मैं इनको सजेस्ट करूँगा भाई कनाडा करो, आजकल कनाडा जाए।
हम्म,
अगर इमिग्रेशन ही हमारी डेस्टिनेशन है या किसी तरीके से मुझे इमिग्रेशन हासिल करनी है किसी दूसरे मुल्क की, तो मैं इसको कनाडा प्रेफर करूँगा। फिर उसके बाद मैं देखूंगा अगर वो वहाँ नहीं इंटरेस्टेड है, आइल्स नहीं कर सकता, प्रूफ ऑफ फंड का मसला है, फिर मैं उसका केस देखूं और डेवलप करूं कि भाई ये फाइव इयर्स वर्क एक्सपीरियंस है या नहीं है, क्या ये एडवांस डिग्री को मीट कर रहा है नहीं कर रहा है, और उसके पास ये एक्सपीरियंस और ये रिक्वायरमेंट्स है, कुछ कुछ सर्टिफिकेशन है या नहीं है, और इसका केस कितना स्ट्रॉन्ग है कि उसको पेश किया जा सके, तो उसको EB2 की तरफ लेके जाया जा सके।
हम्म, हम्म,
तो एक अच्छे कंसल्टेंट की जिम्मेदारी होती है कि वो उसको गाइड करे, उसको सिर्फ सेल नहीं करे।
कि मेरे पास आकर ये कई लोग आपको जो है ना वो इंडोर्समेंट आपको देंगे कि मैं अपनी कंसल्टेशन में भी बताता हूँ तो फिर लोग जो है वो सलाम करके ये उठते हैं कि सर आपने मैं, मैं मेरे पास जैसे कोई आता है मैं कहता हूँ पहले आप क्वालिफिकेशन असेसमेंट करा के आ जाओ अगर क्लियर नहीं है, या उनको बता देते कि भाई स्टेम में आप नहीं है तो आप, आपका एलिजिबिलिटी बहुत वीक है।
हम्म।
तो आपका इवैल्यूएशन बहुत स्ट्रांग होना चाहिए कि आपको ऑस्ट्रेलिया करना तो उसको ऑस्ट्रेलिया की तरफ बत, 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 बताएं और ऑप्शंस अगर जो भी अवेलेबल हैं उनको गाइड कर सकते हैं आप। तो ये एक तो अ, जो मिथ है अ, उसके हवाले से कि ऑक्यूपेशन, वो आप कंसल्ट को छोड़ सकते हैं या आप अपनी खुद रिसर्च करें, या तो आप अपना तौर पर इतनी रिसर्च डेवलप कर लें कि आप खुद अप्लाई कर सकें, इतनी नॉलेज आपके पास होना चाहिए।
हम्म। आपको इतनी नॉलेज हो कि आप
तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी ये बातें हम बहुत जगहों पर बहुत दफ़ा कर चुके हैं कि कंसल्टेंट्स को कैसे चूज़ करना है आपने। चॉइस बहरहाल सभी की अपनी है, समझ भी सभी की अपनी है। आप तो सिर्फ एक जो है ना ज्ञान ही दे सकते हैं लोगों को कि आपने, हाँ, आप आइडिया दे दिए कि भाई आप चू-, हाँ, चू-, चूज़ कैसे करना है आपने।
हम्म, एक आइडिया दे सकते हैं, इनलाइट कर सकते हैं मैक्सिमम।
आप कोशिश करें कि लाइसेंस कंसल्टेंट्स के पास जाएं, कोशिश करें कि जो रजिस्टर्ड कंसल्टेंट्स हैं पाकिस्तान के अंदर, कोशिश करें कि जिनके पास बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है उनके पास चले जाएं, कोशिश करें कि वो इस तरह के जो प्रोग्राम प्रीवियसली आप देख लें कि ट्रैक रिकॉर्ड ये वर्क परमिट टाइप के, जो बंदा वर्क परमिट टाइप का बेच रहा है पाकिस्तान के अंदर, खासतौर पर कराची में, उसको तो आप <laughs> उसको ये समझ लेते हो, क्योंकि अवाम नहीं समझती, अवाम तो बोलती है वर्क परमिट मिल रहा है मुझे इधर में लालच।
हम्म। उसको वही हाईलाइट करते हैं, ये तो है ही नहीं। असल में अवाम की लालच से खेला जाता है ना, मसला ये है, जो कमजोरी है उसे खेला जाता है।
पाकिस्तान के अंदर जितना ज़्यादा इस वक्त कोई और ऑक्यूपेशन बिका नहीं होगा, जितना ज़्यादा पैसा ट्रैवल, कोविड में तो ट्रैवल बंद ही हो गया था ना, उसके बाद कोविड के बाद ट्रैवल और फिर सानिया के बाद पाकिस्तान में, उसके बाद से लेकर जो हालात अभी चल रहे हैं, जितना पैसा बन रहा है कंसल्टेंसी के अंदर, हर दूसरे दिन एक कंपनी खुलती है, हर दूसरे दिन जो है ना दो बंदा कहता है, दो बंदे मिलते हैं आज जो कंसल्टेंसी करते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
इसलिए कि कोई रिसर्च वर्क नहीं है, कोई सोचता नहीं है, कोई समझता नहीं, जाके उसको पैसे देता है, ये कम में कर रहा है ना इसको मैं दे देता
जो वीक टच पॉइंट्स है उनसे खेला जाता है, लोग, लोग, अ, मतलब
हूँ। हाँ। उसमें कहता है, कुछ को कामयाबी मिलती है, क्योंकि बहरहाल बिजनेस चल रहा है, बिजनेस काम हो रहा है, क्योंकि उसके ऊपर ऐसा कोई ग्रैंड <laughs> जो है ना वो, अ, सर्च <laughs> नहीं हो सकता, ग्रैंड ऑपरेशन नहीं हो सकता।
<laughs>
तो ये तो चल रही है, तो इसका, अ, ऐसा तो नहीं है कि आप इसको, अ, हाईलाइट कर सकें। बस यही कुछ जगहों से आप जाकर कुछ थोड़ी बात कर लेते हैं, बता देते हैं अपॉर्चुनिटीज़ क्या है। अब जैसे, अ, ए-, एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात है हट कर कि लोग सिर्फ इमिग्रेशन को देख रहे होते हैं, मैं तो कहता हूँ मिडल ईस्ट जाएँ, दुबई भी लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ है,
हम्म, इसको तो हमने देखा ही नहीं, यूँ ही चले जाएं
यूएई चले जाएं, आपको कितना आपको जो है ना वो आपको, अ, गोल्डन वीज़ा भी दे रहे हैं पाँच साल वाला, इनके पास अपने भी एक्सेलरेटर प्रोग्राम है अभी दुबई के, लोगों को नहीं पता, जिसमें ग्रांट भी आपको मिल रही है।
5 साल वाला।
आप इतना इनो-, आप इनोवेटिव बने ना, इतना शार्क टैंक बनाए ना अपना भी, आप इतना इनोवेटिव बने, दुबई आपको देगा, आपको चीज़ें भी देगा।
हाँ। गोल्ड, ये जो गोल्डन वीजा 5 साल वाला, इसका क्या, अ, सीन है, रिक्वायरमेंट है?
बेसिकली तो ये डिपेंड करता है कि आप कितने इनोवेटिव हैं, आपने मीडिया में क्या काम किया हुआ है, या आपने इन्वेस्टर हैं या बिजनेसमैन है, तो आपने कितने इन्वेस्टमेंट 10 मिलियन 5 मिलियन दरम से आपकी स्टार्ट होती है आपकी प्रॉपर्टीज वगैरह पे, तो वो अपना जगह पर है कि आपको ये गोल्डन वीज़ा आपको मिल जाता है।
हम्म।
बट इटसेल्फ भी अगर हम बात करें कि दुबई के अंदर job opportunities, business opportunities comparatively बहुत अच्छी है। यू-, यूएई के अंदर रियल एस्टेट वाले रियल एस्टेट के अंदर बहुत सारी चीज़ें, सिर्फ रियल एस्टेट के अंदर एजेंट नहीं होता कि जो रियल एस्टेट एजेंट जो है वो सेल्स एंड मार्केटर भी होता है।
हुँ। ऐसे ही है। एक बड़ी एक बड़ा सेक्टर है वो।
तो सेल्स एंड मार्केटिंग की अपॉर्चुनिटी आपके आ जाती है, बिजनेस डेवलपमेंट, फिर उसी के साथ सोशल मीडिया अटैच्ड है, तो सोशल मीडिया मार्केटर्स और, और टेक्निकल लोग।
हुँ। हुँ।
तो हमारी आवाम को जब अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती तो मैं बताता हूँ, कि मैं उस पर काम नहीं करता, लेकिन मैं बताता हूँ, मैं रहता हूँ तो मैं बताता हूँ कि आपका कितनी इन्वेस्टमेंट है। आप कहीं पर भी चले जाएँ, अगर आपको रहने का मसला है, आप दो लाख ढाई लाख दरहम के अंदर आप अपना एक आराम से स्टूडियो अपार्टमेंट ले सकते हैं, रहना शुरू कर दें।
हुँ।
आप एक आप एक कंपनी रजिस्टर्ड जो है वो पाँच हज़ार छः हज़ार दरहम से आपको करा के इन्वेस्टर वीज़ा अपना ले लें। इतने सारे वीज़ा आपकी जो है वो ऑनरेबल भी हो जाते हैं, जो जॉर्जिया है, अजरबैजान है और किसी दुबई से आपको फैसिलिटी है।
सिर्फ़ दुबई से आने की वजह से।
तो लोगों को अगर कहीं पे जाना है, ऑल्दो कि ये कोई उसको इस तरह से लीजिए हम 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 कह रहे हैं कि ये बाय चॉइस जिसको करना है, बट जब आप ऑप्शन ढूंढ रहे होते हैं तो फिर ये ऑप्शंस भी है।
एडवाइज़ेबल तो नहीं है, हाँ।
कतर है, ओमान है, इन्वेस्टमेंट आपके, आप देखें ना हमारी रियल एस्टेट का हाल क्या हुआ है और यूएई की रियल एस्टेट है।
और यूएई की रजिस्टर क्या हाल है?
मैं आपको लिटरली आपको बात बता देता हूँ कि मैं एक प्रॉपर्टी देख रहा था जो मैंने तकरीबन दो या तीन महीने पहले देखी, उसके पचास साठ हज़ार दरम दो महीने के अंदर बढ़ गए। आप सोचे पचास हज़ार दरम आपके बढ़ रहे हैं, आपको कितना प्रॉफिट हो सकता था अगर मैं दो महीने पहले कर दी होती।
हुँ। कितना तेज़ी से वहाँ पे वो है, growth.
तो ये जो चीज़ें हैं ना, वो आपको हमें सोचने की ज़रूरत है कि नॉट जस्ट जर्मनी, अगर किसी के पास स्टेप आउट करने के लिए थोड़ा सा भी रूम है और वो वेट कर रहा है किसी जगह पर, उसको चाहिए कि इन जगहों पर भी अगर जाकर अपना किस्मत आजमाता है, एक लाइफस्टाइल अच्छा हो जाएगा, सेफ्टी हो जाएगी और वहां से फिर आप पाथवे बना सकते हैं मुख्तलिफ कंट्रीज।
That's really very nice. Thank you, Adil Saab. We have discussed uh, a lot of things, including visa categories, countries, education, profession, and a lot of things.
बहुत शुक्रिया, आपने दोबारा बुलाया और मौका दिया।
And uh, surely we will have another podcast and show.
हाँ, surely surely it will be privilege.
And thank you very much.